हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का padhle neet channel पर। सो बच्चों, मैं हूं आप सभी की यक्षु मैम एंड आज हमारा structure of atom का नेक्स्ट लेक्चर है जिसमें हम लोग bohr's model के बारे में आगे डिस्कस करेंगे। अगर आप लोगों को याद हो तो लास्ट क्लास में हम लोगों ने bohr's model डिस्कस किया था, जिसमें हम लोगों ने रेडियस, वेलोसिटी, टाइम पीरियड ये सारी चीज़ें देखी थी। इनसे रिलेटेड कई सारे ग्राफ्स वगैरह हम लोगों ने देखे थे। एंड एक क्वेश्चन था बेटा जो कि मैंने करने के लिए आप लोगों को होमवर्क में दिया था। अब बहुत सारे बच्चों ने उस क्वेश्चन का आंसर किया तो था, लेकिन बहुत सारे बच्चों ने उस क्वेश्चन का आंसर गलत किया था, ठीक है। तो सबसे पहले बेटा मैं आपको उस क्वेश्चन का आंसर बताऊंगी, है ना, क्या गलती आप लोगों ने करी थी देखिए, ठीक है, है ना। Then हम लोग आगे बात करेंगे एनर्जी लेवल डायग्राम हम लोगों ने एक देखा था, ठीक है। तो आपके ना बेटा कई सारे क्वेश्चन उस एक सिंगल एनर्जी लेवल डायग्राम से पूरा हो जाते हैं, ठीक है। तो उससे रिलेटेड कई सारे सवाल, एंगुलर मोमेंटम और भी बोहर्स के मॉडल के कई सारे पोस्टुलेट्स थे, वो हम लोग देखेंगे। एंड आखिर में इतनी सारी बातें बताने के बावजूद भी ये मॉडल क्यों फेल हो गया था, ये बेटा हम लोग आज की क्लास में देखेंगे। सो आज हम लोग bohr's model अपना कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेटा देखते हैं क्वेश्चन जो कि मैंने आप लोगों को होमवर्क में करने के लिए दिया था, ठीक है। क्वेश्चन कुछ इस तरीके से था, calculate the energy of lithium two plus for second excited state. Lithium two plus है और सेकेंड एक्साइटेड स्टेट है, तो एनर्जी आपको बतानी थी। तो बहुत सारे बच्चों का अलग अलग आंसर आया हुआ था, ठीक है। तो देखो मैंने तुमको एनर्जी का एक सिंपल से एक्सप्रेशन बताया था और वो एक्सप्रेशन बेटा कुछ इस तरीके से था, that is minus thirteen point six Z square upon में एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। सो बेटा मैंने आपको एनर्जी का कुछ एक्सप्रेशन बताया था और वो कुछ इस तरीके से था, that is minus thirteen point six Z square upon में एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, कुछ इस तरीके से आपका एनर्जी का एक्सप्रेशन था, ठीक है। अब यहाँ पे Z क्या था, atomic number of hydrogen like species, और N क्या था, जिस भी शेल की हम लोग बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे उसने शेल मेंशन नहीं किया है कि सेकंड शेल है या थर्ड शेल है, उसने बोला है सेकंड एक्साइटेड स्टेट। तो इससे रिलेटेड भी बात बेटा मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास के अंदर बताई थी बेटा कि एनएच शेल जो होता है, जो हमारा एनएच शेल होता है, it is equal to N minus one excited state, ठीक है। जो बच्चे हमारा एनएच शेल होता है, NH shell is equal to N minus one excited state. So अगर मेरे पास सेकेंड एक्साइटेड स्टेट है, सेकेंड एक्साइटेड स्टेट है, सेकेंड एक्साइटेड स्टेट का मतलब कौन सा शेल होगा, थर्ड शेल होगा ना, है ना। सेकेंड एक्साइटेड स्टेट का मतलब बेटा क्या, हमारे पास थर्ड शेल, क्योंकि थ्री माइनस वन तभी तो सेकेंड एक्साइटेड स्टेट आएगी। सो सेकेंड एक्साइटेड स्टेट का मतलब है थर्ड शेल। तो बहुत सारे बच्चों ने I think यहाँ पे गलती करी होगी, जो उनका आंसर गलत आ रहा है। सो थर्ड शेल है, यानी कि बेटा एन की वैल्यू तो क्या है मेरे पास, थ्री है, यानी कि बच्चे एन की वैल्यू थ्री है और लिथियम प्लस टू है। सो लिथियम प्लस टू के लिए जेड क्या होगा, जेड की वैल्यू हो जाएगी थ्री।
सिंपल है। अब बस Energy तो निकालनी थी ना यार। सो Energy क्या होता है बेटा? Energy होता है minus thirteen point six Z square upon में एन स्क्वायर, तो ये हो जाएगा माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स। यहाँ पे यार z की वैल्यू क्या थी? थ्री, तो थ्री का स्क्वायर यानी कि नाइन डिवाइड बाय एन की वैल्यू भी थ्री थी, तो थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन से नाइन कैंसिल हो जाएगा। सो बेटा Energy क्या हो जाएगी? Energy हो जाएगी minus thirteen point six electron volt, ठीक है। तो बच्चे Energy यहाँ पे क्या हो जाएगी? Energy हो जाएगी minus thirteen point six electron volt, आपके सामने आप देख सकते हो, ठीक है, क्लियर है। सो आंसर is this, है ना। अलग अलग आंसर निकाल रखा था, minus fifty four, minus one zero eight. अब आप देखो आपने क्या गलती करी थी, या तो आपने z या तो आप लोगों ने n गलत लिया है या फिर आप लोगों ने z गलत लिया है, कुछ तो आपने गड़बड़ करी है जिसकी वजह से आपका आंसर गलत आया है। तो काफी सिंपल सी बात थी बेटा, सेकेंड एक्साइटेड स्टेट का मतलब third shell, third shell. So N की वैल्यू हो गई थ्री, लिथियम प्लस टू है तो Z की वैल्यू क्या हो गई? थ्री हो गई, तो N की वैल्यू थ्री, Z की वैल्यू थ्री, तो Energy क्या हो जाएगा बेटा? Energy हो जाएगा आपके पास minus thirteen point six electron volt. ये एक सिंपल सा सवाल था जो कि मैंने आपको करने के लिए दिया था। I hope आप सभी को अब क्लियर हो गया होगा कि क्या आप लोगों ने गलती करी है, ठीक है। तो ऐसे ही सिंपल सिंपल से सवाल आते हैं तुम्हारे नीट के एग्जाम में, बस ध्यान देना है कि कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, कौन से शेल की बात हो रही है। फॉर्मूलाज वही है बेटा, फॉर्मूलाज में कोई भी फर्क नहीं है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा, हम लोग बात कर रहे थे किसके बारे में, हम लोग बात कर रहे थे Energy के बारे में, और Energy से रिलेटेड हम लोगों ने ना एक Energy लेवल डायग्राम भी देखा था, बनाया था हाइड्रोजन एटम के लिए, हाइड्रोजन एटम के लिए बनाया था, राइट, जिसमें मैंने बताया था कि n is equal to one है, सो Energy क्या हो जाएगी minus thirteen point six electron volt. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चंस इस डायग्राम से सेकंड्स में सॉल्व होते हैं, तो इसको कैसे इस्तेमाल करना है क्वेश्चंस के अंदर वो सारी चीज़ें भी बेटा तुमको मैं बताऊंगी, ठीक है। So n is equal to one की Energy क्या हो जाएगी minus thirteen point six electron volt. N is equal to two की Energy हो जाएगी minus three point four electron volt. Hydrogen atom के लिए है ये, है ना, जहाँ पे Z की वैल्यू क्या होगी वन, ठीक है। अगर हम बात करते हैं बेटा n is equal to three की, तो Energy क्या होती है, वो होती है minus one point five one electron volt, minus one point five one electron volt. अगर हम बात करते हैं n is equal to four की, n is equal to four की, तो Energy होती है बेटा minus point eight five electron volt. ये कैसे आया था, minus thirteen point six upon one का square, minus thirteen point six upon two का square, minus thirteen point six upon three का square and minus thirteen point six upon four का स्क्वायर। बस इसी तरीके से मेरे पास ये वैल्यू आती है, ठीक है। इसी तरीके से बच्चे मेरे पास ये वैल्यू आती है, ठीक है।
जिसमें मैंने आपको बताया था, आप देख सकते हो जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ रही है वैसे वैसे बेटा क्या हो रहा है, वैसे वैसे Energy बढ़ रही है। तो value of n increases, as the value of n increases energy increases, ठीक है। जैसे जैसे बेटा n की वैल्यू बढ़ रही है वैसे वैसे Energy बढ़ रही है, आपके सामने है, आप देख सकते हो। फिर हमने देखा था कि जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ेगी जो Energy गैप होता है वो घट जाता है। लाइक आप देख सकते हैं बेटा इनके बीच का Energy गैप कितना हो जाएगा, 13.6 माइनस 3.4 ये हो जाएगा 10.2 electron volt, 10.2 electron volt, simple सी बात है, ठीक है, है ना। इनके बीच का Energy गैप कितना हो जाएगा, so 3.4 minus 1.5, so approximately equal to 1.9 electron volt, 1.9 electron volt. और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 0.65 electron volt, approximately equal to this, ठीक है। क्लियर है बच्चे आप सभी को, है ना। सो आप देख सकते हो जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ रही है सक्सेसिव एनर्जी लेवल्स के बीच का Energy गैप घट रहा है। इसलिए देखो मैंने भी Energy गैप घटा दिया यहाँ पे, पहले मैंने Energy गैप इतना रखा था, फिर इतना रखा था, फिर इतना रखा था, है ना। सो Energy गैप बेटा हमारे पास क्या होता गया, हमारे पास कम होता गया। तो जैसे जैसे बेटा n की वैल्यू बढ़ रही है energy gap between successive energy levels decreases, between successive energy levels decreases, between successive energy levels decreases, ठीक है, decreases। आप देख सकते हो Energy गैप क्या होता गया, कम होता गया। ये था 10.2, 1.9, 0.65, फिर और कम होता जाएगा। जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ेगी सक्सेसिव एनर्जी लेवल्स के बीच का बेटा जो गैप होगा वो क्या हो जाएगा, घटता जाएगा, ठीक है। सो बेटा एक और बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट वो ये है कि 1 और 2 के बीच का Energy गैप है 10.2, है ना, हमने इन दोनों को माइनस करके देखा। ऐसे ही 1 और 3 के बीच का Energy गैप कितना होगा, सो ये 13.6 और ये 1.5, सो ये हो जाएगा 12.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। कितना हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा 12.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना, क्योंकि ये Energy गैप कम है, ये तो फिर ज्यादा ही होगा ना, ये वाला और ज्यादा होगा। सो अगर मैं 3 और 1 के बीच का Energy गैप देखूं, 3 और 1 के, सॉरी ये तो 3 और 1 के बीच का था, अगर मैं 4 और 1 के बीच का Energy गैप देखूं तो, है ना, तो 13.6 में से 0.85 हम लोग घटा देंगे, 0.85 बेटा हम लोग यहाँ पे घटा देंगे तो ये आ जाएगा 12.75 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो बेटा कितना आ जाएगा, तो मेरे पास आ जाएगा 12.75 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, सिंपल सी बात है, ठीक है। सो ये बेटा मेरे पास क्या आया, ये मेरे पास आया Energy गैप 1 और 2 के बीच का, 1 और 3 के बीच का, 1 और 4 के बीच का। और वैसे हमने क्या देखा, जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ रही है सक्सेसिव एनर्जी लेवल्स के बीच का जो Energy गैप है वो बेटा क्या होता जा रहा है, वो मेरे पास घटता जा रहा है, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये सारी चीजें बेटा हम लोगों ने डिस्कस कर ली थी लास्ट क्लास के अंदर। अभी एक दो बातें और बताई है और इससे रिलेटेड भी तुमको एक दो बातें और बताती हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन कैसे बनता है।
देखो क्वेश्चन वो आपसे ना कुछ इस तरीके से पूछेगा कि अगर मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन फोर से वन पे आ रहा है ना, है ना, ऐसे क्वेश्चन पूछता है कि मान लो कि अगर इलेक्ट्रॉन फोर से वन पे आ रहा है तो जो एमिटेड रेडिएशन होगी, मतलब जब ऊपर से नीचे आएगा इलेक्ट्रॉन तो जो भी एमिटेड रेडिएशन होगी उसकी वेवलेंथ बताओ क्या होगी, ऐसे क्वेश्चन पूछता है वो, ठीक है। सो क्वेश्चन बेटा कुछ इस तरीके से आता है, वो बोलेगा कि बताओ हाइड्रोजन एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन फोर से वन पे आ रहा है, तो जब फोर से वन पे आ रहा है तो what is the wavelength of emitted radiation, what is the wavelength of emitted radiation, what is the wavelength of emitted radiation. तो आप कैसे निकालेंगे फिर वेवलेंथ ऑफ एमिटेड रेडिएशन? काफी काफी सिंपल है, है ना, डायरेक्टली आप निकाल सकते हो, ठीक है। So what is the wavelength of emitted emitted radiation, ठीक है। तो आपके पास कुछ इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है कि इलेक्ट्रॉन जब फोर से वन पे आ रहा है तो what is the wavelength of emitted radiation, तो जो भी रेडिएशन एमिट होगी उसकी वेवलेंथ बताइए। अब आप उसकी वेवलेंथ कैसे बताएंगे? तो देखो आपको क्या करना है, इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ आ रहा है, फोर से वन पे आ रहा है ना, है ना, तो इनके बीच का कुछ एनर्जी गैप होगा डेल्टा ई, ठीक है। सो यहाँ पे ये जो डेल्टा ई है वो किसके इक्वल हो जाएगा, एच सी बाय लैम्डा के इक्वल आ जाएगा। सो अगर आप डेल्टा ई निकाल लोगे ना तो वहां से आप वेवलेंथ ऑफ एमिटेड रेडिएशन भी निकाल लोगे, सिंपल है, है ना, क्योंकि जो डेल्टा ई है बेटा that is equal to H C by lambda, H C by lambda है ना, delta E is equal to H C by lambda. तो अगर डेल्टा ई आ गए तो वहां से आप वेवलेंथ ऑफ एमिटेड रेडिएशन भी निकाल लोगे। अब तुमको पता है फोर से वन के बीच का एनर्जी गैप कितना होता है, है ना, आपको पता है twelve point seven five electron volt होता है। डायग्राम से देख के बेटा आप डायरेक्टली देख सकते हो फोर से वन के बीच का एनर्जी गैप कितना होता है, सो वो होता है बेटा twelve point seven five electron volt, twelve point seven five electron volt है ना, क्योंकि फोर की एनर्जी होती है माइनस पॉइंट एट फाइव और वन की होती है minus thirteen point six, minus thirteen point six है ना, तो इनके बीच का एनर्जी गैप कितना हो गया, वो हो गया twelve point seven five electron volt. तो एनर्जी गैप है twelve point seven five electron volt which is equal to H C by lambda. तो यहाँ से लैम्डा क्या हो जाएगा, एच सी की वैल्यू कितनी होगी, one two four zero electron volt nanometre divided by energy कितनी है, ये इधर चला गया लैम्डा इधर आ गया, divide by twelve point seven five electron volt. Electron volt से इलेक्ट्रॉन वोल्ट कैंसिल, बस इसको सॉल्व करना है, one two four zero, one two four zero divided by twelve point seven five. यहाँ से बेटा आपके पास वेवलेंथ किसमें आ जाएगी, वेवलेंथ आ जाएगी नैनोमीटर में, ठीक है। सो यहाँ से बच्चे आपके पास वेवलेंथ किसमें आ जाएगी, सो वेवलेंथ आ जाएगी नैनोमीटर में। बस ऐसे ही करना है।
तो ऐसे क्वेश्चंस आपके पास कई बार आएंगे, है ना। वो बोलेगा कि भाई इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ आ रहा है, बताओ एमिटेड रेडिएशन की वेवलेंथ कितनी होगी, तो तुमको Energy गैप पता होना चाहिए बस उन दोनों के बीच का, ठीक है। वहां से आप डायरेक्टली निकाल सकते हो बेटा इस तरीके से, ठीक है। तो अभी बहुत ज्यादा क्वेश्चंस कराऊंगी ना मैं, तो तुम्हें अपने आप आइडिया लग जाएगा कि कैसे ये जो डायग्राम मैम ने बनाया है, इस डायग्राम के थ्रू बहुत सारे क्वेश्चंस आपके बहुत ईजिली सॉल्व हो सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। सो ये बात हुई बेटा किसकी, हाइड्रोजन एटम की। हाइड्रोजन एटम की हमने सीधा देखा यार कि वन से फोर से वन के बीच का Energy गैप है twelve point seven five electron volt, twelve point seven five electron volt, और वहां से हमने फिर लैम्डा निकाल लिया बस, है ना। ये energy gap is equal to H C by lambda, तो यहाँ से लैम्डा निकाल लिया, है ना। अब बेटा देखो ये जो डायग्राम था वो था हाइड्रोजन एटम के लिए, लेकिन बेटा अगर मेरे पास हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज हो तो, सो ये जो डायग्राम था बच्चे वो किसके लिए था, this is for hydrogen like hydrogen atom. अगर मेरे पास हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज हो तो, अब हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज तो याद है ना, है ना, सारी चीजें याद है कि नहीं है। हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज क्या होती है, सो हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज जिनके बाद एक सिंगल इलेक्ट्रॉन होता है, जैसे कि हीलियम प्लस हो गया, लिथियम प्लस टू हो गया, बेरिलियम प्लस थ्री हो गया, ठीक है, बेरिलियम प्लस थ्री हो गया, ठीक। सो ये आपके पास हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज हो गई। तो अगर मैं सेम Energy डायग्राम बेटा उसके लिए बनाऊं ना, है ना, सेम Energy डायग्राम मैं उनके लिए बनाऊं तो कुछ ज्यादा फर्क नहीं है। देखो बहुत ही छोटा सा और माइनर सा फर्क है। क्या फर्क है बेटा, बस वही आपको समझना है, ठीक है, ज्यादा कुछ फर्क नहीं है। क्या देखो, देखो आपके पास Energy का एक्सप्रेशन क्या होता है, आपके पास Energy का एक्सप्रेशन होता है minus thirteen point six Z square upon में एन स्क्वायर, ठीक है। तो n is equal to one के लिए Energy हो जाएगी minus thirteen point six Z square upon में n की वैल्यू वन रखेंगे तो वन का स्क्वायर, तो Energy हो जाएगी मेरे पास कितनी, minus thirteen point six Z square, है ना, minus thirteen point six Z square, simple है, है ना। अब कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है यार, ये तो हमको पता ही नहीं है ना, ये तो वो मेंशन करेगा, लेकिन अभी मेरे को नहीं पता कि कौन सी वाली हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, ठीक है। तो ये तो वो मेंशन करेगा तो पता चल जाएगा, है ना। ओके, नेक्स्ट बेटा अगर मैं बात करती हूँ n is equal to two की, n is equal to two की, सो Energy क्या होगी, minus thirteen point six Z square upon n की वैल्यू टू रखेंगे तो टू का स्क्वायर हो जाएगा four, so minus thirteen point six upon four ये आ जाएगी minus three point four Z square, minus three point four Z square, simple है, है ना। ऐसे ही बेटा अगर मैं n is equal to three रखती हूँ तो Energy क्या हो जाएगी, minus thirteen point six Z square upon N is equal to three रखेंगे तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, है ना, थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन, ये आ जाएगी minus thirteen point six upon nine, ये आएगा minus one point five one Z square, minus one point five one Z square, है ना। और अगर मैं एन की वैल्यू फोर रखती हूँ बेटा, so energy is equal to minus thirteen point six upon में सिक्सटीन, तो ये हो जाएगी इंटू में जेड स्क्वायर, तो ये बेटा आएगी minus point eight five into में जेड स्क्वायर, है ना, तो ये आ जाएगी। सो, बेटा आपने क्या देखा, आपने क्या देखा, आपने ये देखा कि हाइड्रोजन एटम में बस ये जेड स्क्वायर नहीं था, क्योंकि जेड की वैल्यू तो वन ही थी, तो minus thirteen point six, minus three point four, minus one point five one, minus point eight five. So बेटा हाइड्रोजन एटम में बस ये जेड स्क्वायर नहीं था, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है तो बस एक जेड स्क्वायर एक्स्ट्रा आया है बेटा, उसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा नहीं आया। बाकी सारी की सारी चीजें बेटा यहाँ पे क्या है, सेम है, बाकी सारी चीजें बच्चे सेम है, सारी की सारी चीजें बेटा सेम है। फर्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पे क्योंकि हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है जिसके लिए एटॉमिक नंबर वन नहीं है, तो यहाँ पे हम लोगों ने जेड स्क्वायर और लगा दिया, बाकी सब सेम है। ये एनर्जी गैप अब कितना रहेगा, अब रहेगा हमारे पास 13.6 माइनस 3.4 अगर आप करेंगे तो ये रहेगा 10.2 जेड स्क्वायर, तो एनर्जी गैप इतना हो जाएगा, 10.2 जेड स्क्वायर हो जाएगा, है ना। ऐसे ही बेटा ये एनर्जी गैप कितना हो जाएगा, ये एनर्जी गैप है ना, 13.6 में से 1.5 जाएंगे तो ये हो जाएगा 12.1 इंटू जेड स्क्वायर, है ना। अगर हम ये वाला एनर्जी गैप देखेंगे तो ये हो जाएगा 12.75 इंटू में जेड स्क्वायर, इंटू में जेड स्क्वायर। तो बेटा सारी चीजें सेम है, बस फर्क सिर्फ इतना है कि यहाँ पे हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, फर्क सिर्फ इतना है बेटा कि यहाँ पे हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, सो इसी वजह से, इसी वजह से बस जेड स्क्वायर एक्स्ट्रा आ रहा है, बाकी एज सच कोई फर्क नहीं है, बाकी बेटा एज सच कोई फर्क नहीं है, बस ये Z square Z square Z square, यहाँ पे भी Z square Z square Z square extra आ रहा है, बाकी सारी चीजें बेटा मेरे पास सेम है, कुछ भी अलग नहीं है। ठीक है बच्चों, बात क्लियर हो गई सभी को, है ना। तो ये छोटी छोटी बातें हैं बेटा जिसका आप लोगों को ध्यान रखना है। So for hydrogen, for for hydrogen, hydrogen के लिए मेरे पास क्या है, मेरे पास ये था, और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए बेटा मेरे पास क्या है, मेरे पास बस एक जेड स्क्वायर एक्स्ट्रा है, सिंपल सी बात है। ठीक है, मेरे पास जेड स्क्वायर एक्स्ट्रा है, सिंपल सी बात है, राइट, क्लियर है सभी बच्चों को, है ना। तो आप देख सकते हो हाइड्रोजन के लिए मेरे पास ये है और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए मेरे पास बस एक जेड स्क्वायर एक्स्ट्रा होगा, जेड स्क्वायर एक्स्ट्रा होगा। ठीक है ना बेटा, क्लियर है सभी बच्चों को ये सारी चीजें, है ना। तो आप देख सकते हो कि पूरा एनर्जी लेवल डायग्राम है, आप खुद देखना, इसको इस्तेमाल करके मैं क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व करूंगी। एनीवन अगर आप खुद भी कोशिश करोगे तो इस छोटे से डायग्राम से आपके क्वेश्चन सेकंड में सॉल्व होंगे, वरना तो एनर्जी निकालते रह जाओगे और फिर उससे बहुत देर हो जाएगी। ठीक है, चलिए बहुत ही बढ़िया, आगे चलते हैं बेटा, बात करते हैं। तो हमने क्या देखा कि एनर्जी जो थी, है ना, डिफरेंट स्टेशनरी स्टेट्स की, है ना, हाइड्रोजन एटम के केस में क्या थी, वो थी माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स अपॉन में एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
Minus thirteen point six upon n square electron volt, minus thirteen point six upon में n square electron volt for hydrogen atom. And बेटा फॉर हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज ये क्या थी, ये थी माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में जेड स्क्वायर अपॉन में n square electron volt, minus thirteen point six into में जेड स्क्वायर अपॉन में n square electron volt. Simple सी बात है, ठीक है। सो, आप देख सकते हो ये आपके पास Energy का एक्सप्रेशन आया। फिर हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि जैसे जैसे एन की वैल्यू बढ़ती है वैसे वैसे Energy क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड बेटा यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ है, बहुत जरूरी। क्या लिखा है, the first energy level which is closest to nucleus. अब एन की वैल्यू बढ़ रही है तो Energy बढ़ती जा रही है। तो बेटा क्या हो रहा है, जब एन की वैल्यू बढ़ रही है तो Energy क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है। तो इसीलिए जो पहला एनर्जी लेवल है, इसीलिए बेटा जो पहला एनर्जी लेवल है जो न्यूक्लियस के बिल्कुल पास है, है ना, जो न्यूक्लियस के बिल्कुल पास है उसकी Energy क्या होगी, लोएस्ट होगी। और जैसे जैसे फिर एन की वैल्यू बढ़ती जाएगी तो Energy क्या होती जाएगी, Energy मेरे पास बढ़ती जाएगी। सिंपल सी बात है, है ना। तो जो पहला एनर्जी लेवल है ना, जो न्यूक्लियस के बिल्कुल पास है, उसकी Energy क्या होगी, लोएस्ट होगी, क्योंकि एन की वैल्यू बढ़ रही है तो Energy क्या होती जा रही है बेटा आपके पास बढ़ती जा रही है, है ना। So the first energy level which is closest to nucleus has lowest energy, उसकी Energy सबसे कम होगी। And energy increases as we move outwards, है ना। जैसे जैसे हम बाहर जाते जाएंगे जाते जाएंगे तो बेटा क्या होगा, Energy की जो वैल्यू है वो बढ़ती जाएगी, ठीक है। जैसे जैसे बेटा हम बाहर जाते जाएंगे Energy हमारी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए n is equal to one कौन सा शेल होता है बेटा, के शेल होता है। तो इसीलिए के शेल की Energy सबसे कम, एल की उससे ज्यादा, एम की उससे ज्यादा, एंड बेटा एन शेल की उससे भी ज्यादा, उससे भी ज्यादा, ठीक है। तो इसीलिए बच्चे के शेल की Energy सबसे कम, एल शेल की उससे ज्यादा, एम शेल की उससे ज्यादा, एंड एन शेल की बेटा उससे भी ज्यादा, उससे भी ज्यादा, ठीक है। तो Energy हमारे पास क्या होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, ठीक है। तो के शेल कौन सा है, n is equal to one, जो न्यूक्लियस के सबसे पास है, उसकी Energy सबसे कम होगी। जैसे जैसे हम बाहर जाते जाएंगे तो Energy क्या होती जाएगी बेटा, Energy हमारे पास बढ़ती जाएगी, ठीक है, Energy हमारे पास बढ़ती जाएगी। सिंपल सी बात है, ठीक है, क्लियर है। तो ये छोटी छोटी चीजें हैं बेटा जिसका आप लोगों को ध्यान रखना है। अब देखो अभी तक मैंने तुमको जो एक्सप्रेशन बताया है वो एक्सप्रेशन जो मैंने तुमको बताया है वो बताया इलेक्ट्रॉन वोल्ट में। जनरली हमारे पास इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाला एक्सप्रेशन काम में आ जाता है, बट कभी-कभी हमें किलो जूल पर मोल में भी Energy चाहिए होती है या फिर हमें जूल में भी चाहिए होती है। तो उस केस में बेटा Energy का एक्सप्रेशन कुछ और होता है।
ठीक है। तो जरूरी नहीं कि हर जगह इलेक्ट्रॉन वोल्ट में काम आए, मोस्ट ऑफ द केसेस में इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाला चल जाता है, बट कई सारे केसेस में इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाला नहीं भी चलता। तो हमारे पास कुछ और एक्सप्रेशंस भी होते हैं एनर्जी के, जूल में, किलो जूल में, जो कि बेटा हम लोगों को ध्यान रखने हैं, ठीक है। सो हमारे पास एक तो एनर्जी का एक्सप्रेशन हमने क्या पढ़ा, माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में जेड स्क्वायर अपॉन में एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। एक हमारे पास होता है एनर्जी का expression minus twenty one point eight into ten to the power minus nineteen into में जेड स्क्वायर अपॉन में एन स्क्वायर जूल में, ठीक है। और एक होता है minus one three one two into में जेड स्क्वायर अपॉन में N square kilo joule per mole में, ठीक है। तो हमारे पास अलग अलग यूनिट्स में एनर्जी के कुछ ये एक्सप्रेशंस भी होते हैं जो कि आपको ध्यान में रखने हैं। जरूरी नहीं वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में पूछे, अब मान लो कि वो जूल में पूछ ले, तो मान लो किलो जूल पर मोल में पूछ ले, तो ये वाला यूज करेंगे, Z की वैल्यू यहाँ पे अब पुट करेंगे, n की वैल्यू, ये z square upon N square तो फिक्स है, ये z square upon N square तो फिक्स है, ठीक है, बाकी चीजों में फर्क है बस, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि वो किसी और की बात करता है, मान लो वो आ, मान लो वो किलो जूल पर मोल में पूछ रहा है कि इसके लिए बताओ, तो z की वैल्यू पुट कर देना, n की वैल्यू पुट कर देना, आ जाएगी, ठीक है। मान लो कि जूल में पूछ रहा है तो आ जाएगी, ठीक है। तो बेटा आपको ये छोटी छोटी बातें ना वो ध्यान रखनी है, ठीक है। आपको बच्चे ये छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है कि दिस, ये एक्सप्रेशन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, ये एक्सप्रेशन एनर्जी का इलेक्ट्रॉन वोल्ट में है, वो जिसमें पूछेगा हम उसमें बताएंगे। वैसे मोस्ट ऑफ द केसेस में इलेक्ट्रॉन वोल्ट वाला फंडा लग जाता है, बट फिर भी जब नहीं लगेगा तो हमें अकॉर्डिंगली किलो जूल में या जूल में भी लेने पड़ेंगे, ठीक है बच्चे। क्लियर है बात आप सभी को, है ना। तो ये मेरे पास कुछ और एक्सप्रेशंस भी होते हैं डिफरेंट यूनिट्स के अंदर, ठीक है। चलिए अब चलते हैं आगे, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है। अब देखो इलेक्ट्रॉन्स जो है ना जिन ऑर्बिट्स में घूम रहा है उन ऑर्बिट्स की हमने देखा एक फिक्स वैल्यू ऑफ एनर्जी है। लाइक फर्स्ट की हमने देखा minus thirteen point six electron volt है, सेकंड की हमने देखा माइनस थ्री पॉइंट फोर है, थर्ड की बेटा हमने देखा minus one point five one electron volt है, है ना, ये तो हमने देखा है, ठीक है। तो इसीलिए हमने बोला कि इलेक्ट्रॉन उन्हीं ऑर्बिट्स के अंदर घूमता है जिनकी एनर्जी क्या है, फिक्स है, जिनकी एनर्जी क्या है, फिक्स है। तो ऐसे नहीं कि इलेक्ट्रॉन की कोई भी रैंडम वैल्यू होगी एनर्जी की, है ना। इलेक्ट्रॉन की एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन होगा उसकी कुछ सर्टेन वैल्यूज होती है, कुछ डेफिनेट वैल्यूज होती है एनर्जी की। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि जो एनर्जी है वो क्या है, क्वांटाइज्ड है। क्या है, क्वांटाइज्ड है, ठीक है। क्योंकि ऐसा नहीं कि एनर्जी की कुछ भी रैंडम वैल्यू आ रही है, ऐसा हो रहा है क्या, नहीं हो रहा ना। तो इसीलिए हम बोलते हैं कि जो एनर्जी है वो क्या है, क्वांटाइज्ड है।
इसी तरीके से बेटा Energy की तरह जो एंगुलर मोमेंटम होता है, इलेक्ट्रॉन का जो एंगुलर मोमेंटम होता है ना, what is angular momentum? आप लोगों ने पढ़ा होगा मोमेंटम होता है m into we. Momentum क्या होता है? मोमेंटम होता है m into we. ऐसी बेटा एंगुलर मोमेंटम क्या होता है? एंगुलर मोमेंटम होता है m v r, m v r, ठीक है। तो बोहर के मॉडल ने क्या बोला? एंगुलर मोमेंटम, सॉरी, तो मोमेंटम बेटा क्या होता है? मोमेंटम होता है m into v, mass into velocity. ऐसे बेटा एंगुलर मोमेंटम क्या होता है? एंगुलर मोमेंटम क्या होता है? वो होता है एम वी आर, ठीक है, एम वी आर, ठीक है। सो बोहर के मॉडल ने क्या बोला कि जैसे Energy की कोई रैंडम वैल्यू नहीं हो सकती, ऐसे ही एंगुलर मोमेंटम की भी कुछ रैंडम वैल्यू नहीं हो सकती, कुछ सर्टेन वैल्यूज होगी, कुछ सर्टेन वैल्यूज होगी। और उसने बोला कि एंगुलर मोमेंटम को कुछ इस एक्सप्रेशन से निकाल सकते हैं, that is M V R. M V R क्या होता है हमारा angular momentum? It is the integral multiple of h upon two pi, N h upon two pi के इक्वल होता है। इस एक्सप्रेशन के अंदर m क्या होता है? M is the mass of electron. इस एक्सप्रेशन के अंदर बेटा m क्या होता है? सो m होता है मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, v क्या होती है? वेलोसिटी, जो रिवॉल्विंग इलेक्ट्रॉन है उसकी वेलोसिटी, r क्या होता है? Radius of the orbit, radius of the orbit, h क्या होता है यहाँ पे? प्लैंक्स कांस्टेंट, और n यहाँ पे कोई इंटीजर है। जैसे कि मान लो अगर n की वैल्यू वन है, है ना, तो एंगुलर मोमेंटम क्या हो जाएगा? तो mvr क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा h upon two pi, h upon two pi, है ना। अगर n की वैल्यू टू है बेटा, सो आपके पास mvr क्या हो जाएगा? mvr हो जाएगा two h upon two pi, two h upon two pi, है ना। तो n की वैल्यू अगर टू है बेटा तो mvr क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा two h upon two pi. अगर बेटा n की वैल्यू थ्री है तो mvr क्या हो जाएगा? सो mvr हो जाएगा three h upon two pi. And अगर n की वैल्यू फोर है तो mvr बेटा क्या हो जाएगा? सो वो हो जाएगा four h upon two pi and so on. So हम इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो बेटा हम लोग इस तरीके से निकाल सकते हैं। सो अगर n की वैल्यू वन है तो mvr हो जाएगा h upon two pi, अगर n की वैल्यू टू है तो mvr हो जाएगा two h upon two pi, अगर n की वैल्यू थ्री है तो mvr हो जाएगा three h upon two pi, है ना, एंड सो ऑन हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। सो बोहर की मॉडल ने क्या बोला कि एंगुलर मोमेंटम की ऐसी कोई रैंडम वैल्यूज नहीं हो सकती, उसकी कुछ डिस्क्रीट वैल्यूज होगी। और एंगुलर मोमेंटम को निकालने के लिए एक्सप्रेशन दिया, that is the mvr, जो एंगुलर मोमेंटम होता है it is integral multiple of h upon two pi, it is the integral multiple of h upon two pi. तो जैसे Energy की कोई रैंडम वैल्यू नहीं हो सकती, वैसे एंगुलर मोमेंटम की भी नहीं हो सकती। तो इसीलिए बोला गया कि angular momentum of electron in an atom is also quantized.
एंगुलर मोमेंटम भी क्या होता है, क्वांटाइज्ड होता है, क्वांटाइज्ड होता है, ठीक है। ये एक छोटा सा एक्सप्रेशन है, इस पर बेस भी इवन क्वेश्चन आते हैं कि एंगुलर मोमेंटम वो पूछेगा क्या होगा, एच अपॉन टू पाई होगा या जो भी है, अलग अलग तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं। मैं एक अलग से सेशन लूंगी जिसमें मैं सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस करूंगी, ठीक है। तो उसमें आप लोग देखना कि कैसे पूछे जाते हैं, राइट, क्लियर है बच्चे। तो उसमें आप लोग देखना कि कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। So angular momentum is M V R which is equal to N H upon में टू पाई, राइट बेटा, क्लियर है। तो ये सारे के सारे ना बोहर्स के मॉडल के पोस्टुलेट थे। अब एंड में ना इनमें से कई सारी चीजें इसके मॉडल को फेल कर गई, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों को तो ये एक्सप्लेन ही नहीं कर पाया था, ठीक है। वो आगे हम लोग देखेंगे कि क्या क्या देखो इतनी मेहनत करी उसने, फिर भी वो बेचारा एक्सप्लेन नहीं कर पाया कुछ चीज़ों को, जिसकी वजह से उसका मॉडल फेल हो गया। और उसके बाद फिर एक नया मॉडल आया, that is quantum mechanical model. और ये पता है एक इतनी बड़ी फील्ड है कि इस पे आज तक भी रिसर्च चल रही है, मतलब बहुत बड़े बड़े साइंटिस्ट लगे हुए हैं इस फील्ड पे रिसर्च करने के लिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बेटा, बात करते हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट की, एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पोस्टुलेट बोहर के मॉडल का, ठीक है। क्या है वो पोस्टुलेट, देखो बोहर के मॉडल के अकॉर्डिंग जब तक एक इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर ऑर्बिट के अंदर घूम रहा है तो ना तो वो Energy कोई लूज करेगा, ना ही कोई Energy गेन करेगा। मतलब ना ही कोई Energy लूज करेगा, ना ही वो कोई Energy एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, ना ही कोई Energy एमिट करेगा, ना ही कोई Energy एब्जॉर्ब करेगा। जब तक इलेक्ट्रॉन घूमता रहेगा एक ऑर्बिट के अंदर, मतलब जब तक वो एक ऑर्बिट के अंदर घूम रहा है, घूमता ही जा रहा है, इसके अंदर घूमता ही जा रहा है, एक ही ऑर्बिट में घूमता जा रहा है, सो ना तो बेटा वो Energy को एब्जॉर्ब करता है, ना ही बेटा वो Energy को एमिट करता है। सो ना तो बच्चे वो Energy को एब्जॉर्ब करेगा, ना ही वो Energy को एमिट करेगा। सिंपल सी बात है, ठीक है, क्लियर है। तो जब तक इलेक्ट्रॉन एक ऑर्बिट के अंदर घूमता रहेगा, एक ऑर्बिट में जब तक वो घूमता रहेगा, है ना, मतलब ऐसा नहीं कि वो अंदर वाले ऑर्बिट से बाहर जा रहा है या बाहर से, एक ही में घूम रहा है, तो ना तो वो Energy एब्जॉर्ब करेगा, ना ही वो Energy को एमिट करेगा, कुछ नहीं होगा। और ये जो स्टेट होती है एटम की, है ना, इसको बोलते हैं नॉर्मल स्टेट या फिर ग्राउंड स्टेट। क्या बोलते हैं इसको बेटा, हम लोग बोलते हैं ग्राउंड स्टेट, ठीक है, है ना। ना तो वो कहीं ऊपर जा रहा है, ना वो नीचे जा रहा है, कहीं नहीं जा रहा। और जब तक वो एक ऑर्बिट में घूमता रहेगा, ना तो बेटा वो Energy को एब्जॉर्ब करेगा, ना ही बच्चे वो Energy को एमिट करेगा, ठीक है। सो ना तो वो Energy को एब्जॉर्ब करेगा, ना ही वो Energy को एमिट करेगा, ऐसा बोला उसने, ठीक है। फिर उसने क्या बोला कि देखो भाई, बट अगर मान लीजिए कि इलेक्ट्रॉन किसी लोअर और स्टेशनरी स्टेट में है, और अगर वो किसी लोअर स्टेशनरी स्टेट से किसी हायर स्टेशनरी स्टेट में जा रहा है ना, मतलब नीचे से ऊपर बाहर जा रहा है, लोअर स्टेशनरी स्टेट से किसी हायर स्टेशनरी स्टेट में जा रहा है, तो उस केस में इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, Energy को एब्जॉर्ब करेगा, है ना, एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, Energy को एब्जॉर्ब करेगा। लेकिन वही जब इलेक्ट्रॉन किसी हायर स्टेशनरी स्टेट से हायर स्टेशनरी स्टेट से किसी लोअर स्टेशनरी स्टेट में आ रहा है ना, तो उस केस में बेटा इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, Energy को रिलीज करेगा, ठीक है, Energy को क्या करेगा वो, रिलीज करेगा। सिंपल सी बात है, ठीक है, Energy को क्या करेगा, रिलीज करेगा। तो जब इलेक्ट्रॉन नीचे से ऊपर जा रहा है ना, लोअर स्टेशनरी स्टेट से हायर स्टेशनरी स्टेट में जा रहा है, तो वो Energy को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, और जब वो ऊपर से नीचे आ रहा है तो वो Energy को रिलीज करेगा, ठीक है, ऐसा उसने बोला। मतलब जब तक रहेगा और जब तक रहेगा इलेक्ट्रॉन एक ही ऑर्बिट के अंदर, ना तो वो Energy एब्जॉर्ब करेगा ना ही एमिट करेगा, ना तो बेटा वो Energy को एब्जॉर्ब करेगा ना ही एमिट करेगा। लेकिन वही बेटा, लेकिन वही अगर वो क्या करता है, अगर वो अगर वो अगर वो नीचे से ऊपर जाएगा तो Energy को एब्जॉर्ब करेगा, है ना, और अगर जब ऊपर से नीचे आएगा तो Energy को एमिट करेगा। बस इतनी सी बात है बेटा जिसका तुम लोगों को ध्यान रखना है। मतलब जब इलेक्ट्रॉन को नीचे से ऊपर जाना है तो कुछ Energy को एब्जॉर्ब करेगा, लेकिन वही बेटा जब वो ऊपर से नीचे आता है, जब वो ऊपर से नीचे आता है तो वो कुछ Energy को एमिट करेगा, कुछ Energy को एमिट करेगा। ये छोटी सी बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। This is very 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 important, ठीक है, and this is very important. So the electron when move from lower stationary state to higher stationary state, electron नीचे से ऊपर कब जाएगा, जब वो कुछ Energy को एब्जॉर्ब करेगा। नीचे से ऊपर जाने के लिए, नीचे से ऊपर जाने के लिए उसको कुछ Energy एब्जॉर्ब करनी होगी, ठीक है, कुछ Energy एब्जॉर्ब करनी होगी। लेकिन वही जब वो ऊपर से नीचे आएगा ना, ऊपर वाले शेल से नीचे आएगा, तो वो कुछ Energy को रिलीज करेगा, ऐसा बोहर ने बोला था। And this is a very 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 important point, ठीक है बेटा। तो आप देख सकते हो कि किस तरीके से जब एक इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में घूमता रहेगा तो कुछ Energy में चेंजेस नहीं होंगे, ना तो Energy एब्जॉर्ब करेगा ना ही Energy को एमिट करेगा। जब बेटा वो जब वो लोअर ऑर्बिट से हायर ऑर्बिट पे जाएगा तो वो Energy को एब्जॉर्ब करेगा, और जब हायर एनर्जी ऑर्बिट से नीचे आएगा लोअर वाले पे तो वो Energy को रिलीज करेगा। बस इतनी सी बात का तुमको ध्यान रखना है, ठीक है, क्लियर है। अभी अगर आप लोगों को याद हो तो स्टार्टिंग में मैंने तुमको एक क्वेश्चन कराया था जिसमें मैंने बोला था कि इलेक्ट्रॉन फोर से वन में आ रहा है तो वेवलेंथ ऑफ एमिटेड रेडिएशन बताओ। फिर मैंने बोला कि भाई इसका डेल्टा ई निकाल लो और डेल्टा ई से क्या आ जाएगा, वेवलेंथ आ जाएगा, है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट बेटा मेरे पास वही है, ठीक है। अब बोहर ने एक रूल दिया which is known as Bohr's frequency rule. तो बोहर ने क्या बोला कि जब मेरे पास इलेक्ट्रॉन नीचे से ऊपर जा रहा है तो कुछ रेडिएशन एब्जॉर्ब हो रही है, जब वो ऊपर से नीचे आ रहा है तो कुछ रेडिएशन एमिट हो रही है। तो अब कितनी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन एमिट होगी वो डिपेंड करेगा किस पे, उसके एनर्जी गैप पे। तो डेल्टा ई यहाँ पे होता है एच न्यू, तो यहाँ से न्यू हो जाएगा डेल्टा ई अपॉन में एच। सो न्यू बेटा क्या हो जाएगा, न्यू हो जाएगा डेल्टा ई अपॉन में एच। सो कितनी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन एब्जॉर्ब होगी या फिर कितनी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन एमिट होगी वो बेटा डिपेंड करता है किस पे, वो डिपेंड करता है उनके एनर्जी गैप पे कि उनके बीच का एनर्जी गैप कितना है। वैसे हम क्या पढ़ते थे, E is equal to H nu, but यहाँ पे क्या है, कितनी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन एमिट हो रही है या फिर कितनी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन एब्जॉर्ब हो रही है वो हम किससे निकालेंगे, इससे delta is equal to H nu से। मतलब वो डिपेंड करता है कि उन दोनों लेवल्स के बीच का एनर्जी गैप कितना है, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास न्यू क्या आ जाएगा, न्यू आ जाएगा डेल्टा ई अपॉन में एच। यहाँ पे डेल्टा ई क्या है, दोनों के बीच का जो एनर्जी डिफरेंस है, मतलब जो दोनों लेवल्स है उनके बीच का energy difference which is equal to E two minus E one, यही तो किया था हमने, है ना। और वैसे ही आप देख सकते हो डेल्टा ई क्या होता है, एच सी बाय लैम्डा। तो ऐसे ही बेटा आप लैम्डा निकाल सकते हो, है ना, जो भी रेडिएशन आपकी एब्जॉर्ब हुई या फिर एमिट हुई किससे, H C upon delta E से। I hope अब आप लोगों को ये बात क्लियर हो गई होगी कि मैंने ये क्यों बोला था स्टार्टिंग में। मुझे जब बोला गया था कि जब इलेक्ट्रॉन फोर से वन में आ रहा है तो बताओ कि वेवलेंथ ऑफ एमिटेड रेडिएशन क्या होगी, वेवलेंथ ऑफ एमिटेड रेडिएशन क्या होगी, है ना। तो फिर मैंने ऐसे क्यों किया था, मैंने H C upon delta E क्यों किया था, I hope अब आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है, है ना। तो डिपेंडिंग अपॉन, मतलब जब भी हमारे पास इलेक्ट्रॉन नीचे से ऊपर जा रहा है या ऊपर से नीचे आ रहा है, तो जो भी रेडिएशन एमिट होगी आप उस एब्जॉर्ब होगी, उसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो हम कैसे निकालेंगे, उन दोनों लेवल्स के बीच का जो एनर्जी गैप होगा वहां से हम लोग निकालेंगे। इसीलिए हमने पहले जब वेवलेंथ निकाली तो उनके एनर्जी गैप से डायरेक्टली निकाल ली थी। सो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगा, delta E upon H, because delta E क्या होता है, एच न्यू, है ना। यहाँ पे डेल्टा ई क्या होगा, E two minus E one, है ना। तो यहाँ पे ई टू ई वन क्या हो गया, ई वन हो गया लोअर एनर्जी लेवल की एनर्जी, और ई टू हो गया हायर एनर्जी लेवल की एनर्जी। सिंपल सी बात है, ठीक है, है ना। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि आप कितनी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन एमिट हुई या फिर एब्जॉर्ब हुई वो आप निकाल सकते हैं। कैसे, बस इनके एनर्जी गैप से, लेवल्स के बीच का जो एनर्जी गैप होगा वहां से बेटा आप कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। सो लेवल्स के बीच का जो एनर्जी गैप होगा बेटा वहां से आप निकाल सकते हो, सिंपल सी बात है। और इसको बोला जाता है क्या, बोहर्स फ्रीक्वेंसी रूल इसको बोला जाता है, ठीक है, क्लियर है। तो ये छोटी छोटी बातें हैं बेटा, बहुत ही ज्यादा जरूरी है जिनका आप लोगों को ध्यान रखना है। ये सारे बोहर्स के पोस्टुलेट थे कि जब तक इलेक्ट्रॉन एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में रहेगा ना तो एनर्जी को एमिट करेगा ना ही एब्जॉर्ब करेगा। जब वो नीचे से ऊपर जाएगा तो एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, और जब वो ऊपर से नीचे आएगा तो वो एनर्जी को रिलीज करेगा। कितनी फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन एमिट होगी या फिर एब्जॉर्ब होगी वो डिपेंड करेगा डेल्टा ई पे।
And frequency is equal to delta E upon में एच। ठीक है, क्लियर हो गई। तो इसीलिए वहां पे जब मैंने वेवलेंथ निकाली थी तो मैंने डेल्टा ई से फिर सॉल्व किया था। ठीक है, I hope आप लोगों को पिक्चर बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गई होगी। चलिए आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट अब हम देखते हैं कुछ क्वेश्चंस वगैरह, कुछ न्यूमेरिकल्स वगैरह, एंड then bohr's model से रिलेटेड और भी कई सारी बातें हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो अब हमारे पास क्या है, क्वेश्चन है छोटा सा, देखो लास्ट क्लास के अंदर जब मैं तुमको Energy का एक्सप्रेशन पढ़ा रही थी, जब Energy के बारे में पढ़ा रही थी, सो मैंने आपको एक रिलेशन बताया था, अगर आप लोगों को याद हो तो, टोटल Energy, काइनेटिक Energy और पोटेंशियल Energy के बीच में। और वो रिलेशन बेटा कुछ इस तरीके से था, that is total energy is equal to minus of kinetic energy which is equal to potential energy divided by 2। ठीक है, सो वो एक्सप्रेशन कुछ इस तरीके से था, that is total energy is equal to minus of kinetic energy which is equal to potential energy by 2। अब यहाँ पे इस क्वेश्चन को जरा ध्यान से पढ़िए, काफी बढ़िया सवाल है। सवाल क्या है कि if potential energy of electron is minus six point eight electron volt, उसने बोला है कि इलेक्ट्रॉन की पोटेंशियल Energy कितनी है, पोटेंशियल Energy है minus six point eight electron volt in hydrogen atom, find out the kinetic energy. आपको काइनेटिक Energy बतानी है क्या होगी, काइनेटिक Energy बतानी है क्या होगी। और दूसरा वो बोल रहा है कि energy of orbit where the electron exist, जिस ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है तो उसकी टोटल Energy भी एक तरीके से आपको बतानी है, और साथ ही साथ उस ऑर्बिट का रेडियस भी आपको बताना है, रेडियस बताना है कि इस ऑर्बिट का रेडियस क्या होगा। तो देखो रेडियस बताने के लिए यार काफ़ी सिंपल सी बात है, मेरे को ये पता होना चाहिए कि कौन से ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है तो मैं रेडियस बता दूंगी, है ना। अगर मेरे को यार ये पता चल जाए कि कौन से ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है तो बता दूंगी ना रेडियस। तो सबसे पहला काम फिर मेरे लिए यही जानना है कि कौन से ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है। तो सबसे पहला काम बेटा मेरे लिए यही जरूरी जानना है कि कौन से ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है, कौन से ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, तो वो भी जान लेते हैं। उससे पहले देखो पोटेंशियल Energy पता है, काइनेटिक Energy निकालनी है या फिर टोटल Energy निकालनी है तो इस एक्सप्रेशन से आ जाएगी, डायरेक्टली आ जाएगी, आप देख सकते हो। सो आप देख सकते हो कि minus of kinetic energy it is equal to potential energy divided by 2, और kinetic energy is equal to, it is equal to minus of potential energy divided by 2। अब पोटेंशियल Energy आपको पता है कितनी है, minus six point eight, sorry potential energy हाँ जी कितनी है, minus six point eight divided by two, तो ये हो जाएगी सिक्स माइनस एक पहले से था तो six point eight divided by two, so ये बेटा मेरे पास हो जाएगी three point four electron volt. So kinetic energy तो बेटा मेरे पास आ चुकी है, that is three point four electron volt, three point four electron volt. So question का पहला पार्ट सॉल्व हो चुका है, काइनेटिक Energy मेरे पास आ चुकी है, that is बेटा कितनी आई, जो कि मेरे पास आई थ्री पॉइंट फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है जी, क्लियर है जी, सब काइनेटिक Energy आ गई बेटा।
अब मुझे क्या करना है, अब मेरे को निकालनी है total energy. So total energy क्या होती है, तो टोटल एनर्जी यार होती है minus of kinetic energy. So minus of kinetic energy, यानी कि टोटल एनर्जी हो जाएगी minus three point four electron volt. So total energy भी आ गई minus three point four electron volt, है ना। सो टोटल एनर्जी भी बेटा मेरे पास आ गई, टोटल एनर्जी भी मेरे पास आ गई minus three point four electron volt. Simple सी बात है, राइट? क्लियर है बेटा? सो टोटल एनर्जी भी तो आ गई यार minus three point four electron volt, आधा काम और सॉल्व हो गया। अब क्या बस निकालना है, अब निकालना है कि जिस ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है उस ऑर्बिट का रेडियस कितना है। सो यार तुम खुद सोचो, अब तुम रेडियस कैसे निकालोगे? रेडियस निकालने के लिए बस ये पता होना चाहिए कि कौन से ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है। सो बेटा रेडियस निकालने के लिए तुमको बस ये पता होना चाहिए कि कौन से ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन है, कौन से ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है, है ना। अब कैसे पता लगाए कौन से ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है, कैसे पता लगाए, जरा सोचो सोचो, तुम ही सोचोगे, देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ, अपने आप पता चल जाएगा। दिख रहा है मुझे साफ साफ कौन से ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन है, आंसर लिखा हुआ है यहाँ पे, है ना। सोचा, कुछ तो सोचा होगा दिमाग में, कुछ तो आ रहा होगा, मैम फर्स्ट में, मैम सेकंड में, है ना। तो बेटा जी देखिए आपके पास टोटल एनर्जी कितनी है, टोटल एनर्जी है minus three point four electron volt. तो बेटा minus three point four electron volt कौन से ऑर्बिट की एनर्जी होती है, कौन से शेल की एनर्जी होती है, इलेक्ट्रॉन कौन से शेल में होगा कि एनर्जी मेरे पास minus three point four electron volt आएगी। क्या आप मुझे बता सकते हैं, जल्दी से बताओ कौन से वाले शेल के अंदर बेटा इलेक्ट्रॉन होगा कि energy minus three point four electron volt आएगी? हाँ जी बता सकते हैं आप मुझे, क्या आप मुझे बता सकते हो? हाँ जी, यस, वेरी गुड। अरे भाई सेकंड शेल की तो एनर्जी होती है ना, फर्स्ट शेल की होती है। वो डायग्राम याद करो, diagram minus thirteen point six, minus three point four, minus one point five one, और कुछ सोचना ही नहीं है। तो minus three point four second shell के अंदर ही तो होती है, है ना। यानी कि बेटा अगर energy minus three point four electron volt आई है, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो सेकंड ऑर्बिट में है, सेकंड शेल में है। सो बेटा एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, एन की वैल्यू हो जाएगी टू। यानी कि बच्चे जो इलेक्ट्रॉन है वो सेकंड शेल में है, और अगर बेटा इलेक्ट्रॉन सेकंड शेल में है तो एन की वैल्यू हो गई टू, यानी कि इलेक्ट्रॉन सेकंड ऑर्बिट में है। तो बस अब तुम रेडियस निकाल सकते हो ना, अब तो बेटा आप रेडियस निकाल सकते हो। सो रेडियस क्या होता है, रेडियस होता है point five two nine into में N square upon Z angstrom.
इंटू में एन स्क्वायर अपॉन में जेड एंगस्ट्रॉम। सो रेडियस बेटा क्या हो जाएगा, point five two nine, point five two nine into में एन की वैल्यू क्या है टू, तो टू का स्क्वायर हो जाएगा four divided by hydrogen atom है तो जेड की वैल्यू वन हो जाएगी angstrom. So point five two nine into four angstrom, बस point five two nine into four angstrom answer आ गया, है ना। बस तो आंसर आ गया मेरा, रेडियस आ गया point five two nine into में फोर एंगस्ट्रॉम, है ना, टू पॉइंट वन वन के आसपास आएगा, ठीक है, क्लियर है। सो क्वेश्चन सॉल्व हो चुका है। सो रेडियस भी आ गया बेटा, है ना, रेडियस भी आ गया। देखो आपके पास क्वेश्चन में सिर्फ एक चीज गिवन थी, वो थी पोटेंशियल Energy, और बेटा उस पोटेंशियल Energy से मैंने कई सारी चीजें निकाल ली है, ठीक है, क्लियर है, है ना। तो उससे बेटा मैंने पोटेंशियल Energy से कई सारी चीजें निकाल ली है। पोटेंशियल Energy से आपके सामने है, आप देख सकते हो। पोटेंशियल Energy से बेटा मैंने काइनेटिक Energy भी निकाल ली, मैंने टोटल Energy भी निकाल ली, मैंने रेडियस भी निकाल लिया, सब कुछ निकाल लिया, तुम्हारे सामने है बिल्कुल, है ना। पोटेंशियल Energy से काइनेटिक Energy निकाली, काइनेटिक Energy से टोटल Energy निकाली। टोटल Energy थी minus three point four electron volt. यहाँ से मेरे को देखते ही बात चमक गई कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है वो सेकंड ऑर्बिट में कहीं पे घूम रहा होगा, और सेकंड ऑर्बिट का फिर मैंने रेडियस निकाल दिया point five two nine into n square by Z A naught into n square by Z करके, ठीक है, point five two nine into n square by Z करके मैंने सिंपल सा अपना रेडियस जो था बेटा वो कैलकुलेट कर दिया, राइट। क्या आप सभी बच्चों को ये बात क्लियर है, है ना? तो देखो इसीलिए वो Energy लेवल डायग्राम बनाया ताकि ये चीजें उस डायग्राम को देखते ही चमक जाए बिल्कुल, है ना। हमको कैलकुलेट करने की, अगर तुम कैलकुलेट कर रहे हो, एन की वैल्यू निकाल रहे हो, तो क्यों टाइम वेस्ट करना ना, हमें क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी सॉल्व करना सीखना है बेटा। हमें अपने सवालों को, हमें अपने क्वेश्चंस को बच्चे जल्दी से जल्दी सॉल्व करना सीखना है, ठीक है। और वो तभी होगा जब आप, मैं जैसे सिखाऊंगी आप वैसे सीखोगे, तो ये सारी चीज़ें अपने आप सॉर्ट हो जाएगी, राइट बेटा। चलिए आगे चलते हैं बच्चे, डिस्कस करते हैं अब हम लोग next question, next question discuss करते हैं। क्वेश्चन is कि calculate the amount of energy absorbed in the transition from n is equal to 1 to n is equal to 3 in lithium plus 2 ion. तो वो बोल रहे हैं कि जब इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जा रहा है, electron n is equal to 1 से n is equal to 3 में जा रहा है, तो बताओ कितनी Energy एब्जॉर्ब होगी, कितनी Energy एब्जॉर्ब होगी। तो Energy एब्जॉर्ब होगी जितना इन दोनों के बीच का Energy गैप होगा उतनी, है ना। जितना बेटा इन दोनों के बीच का Energy गैप होगा उतनी ही तो Energy एब्जॉर्ब होगी ना यार, है ना। और क्या है लिथियम प्लस टू, तो देखो कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, हमको पता है कि n is equal to one की Energy होती है माइनस लिथियम टू प्लस है, मतलब कि क्या है बेटा यहाँ पे एक हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है अब यहाँ पे। So n is equal to one की Energy कितनी होती है minus thirteen point six into Z square electron volt.
माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में Z square electron volt. N is equal to three की Energy कितनी होती है, ये होती है minus one point five one into into में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट ये होती है, है ना। N is equal to three की Energy बेटा कितनी होती है, सो वो आपके पास इतनी होती है, है ना। इनके बीच का Energy गैप कितना है बेटा, इनके बीच का Energy गैप है ट्वेल्व पॉइंट वन इंटू में Z square electron volt, twelve point one into में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बस, है ना। तो वन से थ्री में जाने में कितनी Energy एब्जॉर्ब होगी, जितना इनके बीच का Energy गैप होगा। और Energy गैप कितना है, Energy गैप है ट्वेल्व पॉइंट वन इंटू में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब लिथियम प्लस टू है तो जेड की वैल्यू थ्री हो जाएगी, सो ट्वेल्व पॉइंट वन इंटू में थ्री का स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, यानी कि ट्वेल्व पॉइंट वन इंटू में नाइन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो इतनी Energy ही तो एब्जॉर्ब होगी बेटा। सो आपके पास इतनी Energy ही तो एब्जॉर्ब होगी, तो आ जाएगा one zero eight point nine electron volt. So इतनी Energy तो एब्जॉर्ब होगी। वन से थ्री में जाने में इतनी Energy. अब तुम ऐसा कर रहे हो, वन की Energy निकाल रहे हो, फिर तुम थ्री की Energy निकाल रहे हो, ठीक है, फिर इनको माइनस कर रहे हो, फिर उसके बाद सॉल्व कर रहे हो, क्या फायदा? कोई फायदा नहीं है। आपको Energy डायग्राम पता है ना, उससे डायरेक्टली सॉल्व करो ना यार क्वेश्चंस को। देखो एक बार फिर से बताती हूँ, फिर से बताती हूँ, कोई कंफ्यूजन दिमाग में तुम्हारे रहनी नहीं चाहिए। अभी रहेगी तो हमेशा रहेगी, अभी नहीं रहेगी तो हमेशा, माइंड एकदम क्लियर बढ़िया तरीके से, ठीक है। सो, अगर बेटा मेरे पास n is equal to one से n is equal to three, n is equal to one से बेटा अगर n is equal to three पे इलेक्ट्रॉन जा रहा है, तो वो बोल रहा है लिथियम टू प्लस के अंदर कितनी Energy एब्जॉर्ब होगी, अमाउंट ऑफ Energy एब्जॉर्ब बतानी है। तो हमको पता है n is equal to one के Energy एब्जॉर्ब कितनी होगी, जितना इन दोनों के बीच का Energy गैप होगा वो। So n is equal to one की Energy है minus thirteen point six Z square, n is equal to three की Energy है माइनस वन पॉइंट फाइव इंटू में जेड स्क्वायर। तो कितनी Energy एब्जॉर्ब होगी, जितना इन दोनों के बीच का Energy गैप होगा, है ना। कितनी Energy एब्जॉर्ब होगी भाई, वो हो जाएगी twelve point one into Z square electron volt, है ना। तो यहाँ से जेड की वैल्यू रख दो भाई थ्री, ठीक है, जेड की वैल्यू थ्री रख देंगे तो थ्री का स्क्वायर आ जाएगा आंसर। Energy कितनी एब्जॉर्ब होगी, इनका Energy गैप, Energy गैप कितना था twelve point one into Z square. Energy level diagram देखिए, है ना। तो बस लिथियम टू प्लस के लिए जेड की वैल्यू थ्री रख दी, आ गया Energy गैप, और इतनी ही बेटा मेरे पास Energy एब्जॉर्ब होगी। सिंपल सी बात है बच्चे, ठीक है ना, क्लियर है ना, इतनी ही Energy एब्जॉर्ब होगी, बस यही चीजें आपको सीखनी है, यही चीजें बेटा आपको सीखनी है। These points are very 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 important, ठीक है, क्लियर है। वैसे वन पॉइंट फाइव वन होता है, ठीक है, बट मैंने अप्रोक्सीमेशन लेके फिर सॉल्व किया है, ठीक है, क्लियर है बच्चों आप सभी को, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन आपके पास पूछे जाते हैं bohr's model से रिलेटेड, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अब डिस्कस करते हैं Ionization Energy के बारे में।
अब Ionization Energy क्या होती है, नाम तो शायद आप लोगों ने इसका पहले भी सुना होगा, पहले भी सुना है ना शायद नाम Ionization Energy, ठीक है। सो यहाँ पे बेटा मैं अगेन बात करूंगी for hydrogen and hydrogen like species, ठीक है। देखो वैसे तो Ionization Energy की जो भाषा है, परिभाषा है सॉरी, वो हम लोग अपने तीसरे चैप्टर में पढ़ते हैं, बट यहाँ पे हमारे पास Ionization Energy को हमें थोड़ा सा और समझना है। क्या होती है Ionization Energy? देखो नाम से पता लग रहा है आयोनाइजेशन मतलब हमें क्या करना है बेटा, एक एटम को आयोनाइज करना है, ठीक है। मतलब बच्चे ये कि हमें क्या करना है बेटा, हमें एक एटम को आयोनाइज करना है, आयोनाइज करना है। आयोनाइज का मतलब उस एटम के अंदर से इलेक्ट्रॉन को निकालना है, है ना, इलेक्ट्रॉन को निकालना है। एक इलेक्ट्रॉन को निकालना मतलब इलेक्ट्रॉन अगर मान लो n is equal to one पे है तो उसको इनफाइनाइट एनर्जी लेवल तक लेके जाना है, क्योंकि इनफाइनाइट एनर्जी लेवल पे मैंने बताया था कि एनर्जी बिल्कुल जीरो होती है, क्योंकि न्यूक्लियस के साथ किसी तरीके का कोई संबंध, कोई अट्रैक्शन कुछ बचता ही नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए इसीलिए इलेक्ट्रॉन को अगर मुझे निकालना है ना एक एटम से, एक गैशियस एटम से अगर मुझे इलेक्ट्रॉन को निकालना है तो उसके लिए जो भी एनर्जी लगती है that is बेटा Ionization Energy. मतलब इलेक्ट्रॉन को अगर मुझे एटम से बिल्कुल बाहर निकालना है, बाहर निकालने का मतलब उसे इनफाइनाइट तक लेके जाना है इलेक्ट्रॉन को, तो उसके लिए जो भी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी that is the ionization energy. So अगर इलेक्ट्रॉन को मुझे n is equal to one से n is equal to infinite तक लेके जाना है, सो अगर बेटा मुझे इलेक्ट्रॉन को n is equal to one से n is equal to infinite तक लेके जाना है, तो उस केस में जो भी बेटा एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, तो उस केस में बच्चे जो भी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी that is the ionization energy, that is the ionization energy. उसको बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, Ionization Energy बोलते हैं, ठीक है। सो अगर मुझे क्या करना है, अगर मुझे इलेक्ट्रॉन को एक एटम से निकालना है, रिमूव करना है, मतलब रिमूव करना है मतलब उसे इनफाइनाइट एनर्जी लेवल तक लेके जाना है जहां उसका न्यूक्लियस के साथ कोई संबंध ही ना रहे, है ना। न्यूक्लियस इनफाइनाइट एनर्जी लेवल तक कहाँ इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के बीच में कुछ इंटरेक्शन वगैरह होगी, कुछ भी नहीं होगी ना। सो इलेक्ट्रॉन को अगर मुझे n is equal to one से n is equal to infinite तक लेके जाना है तो उसके लिए बेटा जो भी एनर्जी रिक्वायर्ड होती है that is the ionization energy. उसको बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, उसको बच्चे हम लोग बोलते हैं Ionization Energy. अब देखो बेटा वन से इनफाइनाइट तक लेके जाने के लिए कितनी एनर्जी रिक्वायर्ड होगी, जितना इन दोनों के बीच का एनर्जी गैप होगा वो, अरे यार खुद सोचो ना, वन से इनफाइनाइट तक लेके जाने के लिए कितनी Energy रिक्वायर्ड होगी? Energy रिक्वायर्ड तो उतनी ही होती है जितना Energy गैप होता है। तो इनके बीच का जितना Energy गैप होगा वो, तो जो Energy रिक्वायर्ड होगी वो होगी इनके बीच का energy gap, that is E infinity minus E one, that is बेटा E infinity minus E one. तो Energy कितनी रिक्वायर्ड होगी ना, वन से देखो यार इनफाइनाइट तक लेके जाना, निकालना है ना एटम से इलेक्ट्रॉन को, निकालना है का मतलब है कि उसको इनफाइनाइट तक लेके जाना है, निकालना है का मतलब है बेटा कि उसको इनफाइनाइट तक लेके जाना है। तो वन से इनफाइनाइट तक लेके जाने के लिए Energy कितनी रिक्वायर्ड होगी? अरे भाई जितना इनके बीच का Energy गैप होगा उतनी ही तो Energy रिक्वायर्ड होगी। सो Energy गैप कितना हो जाएगा, E infinity minus E one. अब इनफाइनाइट लेवल की Energy तो होती है जीरो, और ई वन की कितना होता है, ई वन होता है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना। ई वन तो इतना ही होता है minus thirteen point six into Z square, so minus minus plus हो जाएगा, सो डेल्टा ही हो जाएगा थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और ये डेल्टा ही क्या है, इतनी Energy रिक्वायर्ड होगी, और जो Energy रिक्वायर्ड है वही तो Ionization Energy है। सो यहाँ से बेटा Ionization Energy क्या हो गई, इतनी ही तो हो गई, that is thirteen point six Z square electron volt. Thirteen point six into में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्या आप सभी को ये बात समझ में आई कि नहीं आई? क्या बेटा आप सभी को ये बात समझ में आई कि नहीं आई? देखो भाई, हमें एक एटम के अंदर से इलेक्ट्रॉन को निकालना है, मतलब उसे n is equal, hydrogen और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज एक सिंगल इलेक्ट्रॉन होगा, मतलब इलेक्ट्रॉन को हमें n is equal to one से निकालना है, मतलब बिल्कुल दूर करना है उसको, मतलब न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में हो ही ना। न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस में कब नहीं होगा, जब वो electron n is equal to infinite पे पहुंच जाएगा तब। इसका मतलब ये कि इलेक्ट्रॉन को n is equal to one से n is equal to infinite तक लेके जाना है, ठीक है। इसका मतलब बेटा ये है कि इलेक्ट्रॉन को हमें n is equal to one से n is equal to infinite तक लेके जाना है। तो वन से इनफाइनाइट तक लेके जाने के लिए जो भी Energy रिक्वायर्ड होती है, और Energy रिक्वायर्ड कितनी होगी, इनके बीच का जो Energy गैप होगा that is E infinity minus E one. अब इन्फिनिटी की Energy जीरो, ई वन है minus thirteen point six into Z square, तो डेल्टा ई आ गया इतना, और जो Energy रिक्वायर्ड है वही Ionization Energy है, यानी कि बेटा ionization energy for hydrogen and hydrogen like species क्या हो जाएगी, सो वो बेटा मेरे पास हो जाएगी थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में Z square electron volt, into में Z square electron volt. Simple सी बात है, ठीक है, क्लियर है बच्चे, है ना। तो Ionization Energy क्या हो जाएगी हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए, that is the thirteen point six into Z square electron volt.
समझ में आया ना कैसे किया मैंने? इसको याद नहीं करना, चीजों को समझो। जब तक तुम चीजों को समझोगे नहीं, तुम इस चैप्टर की फील नहीं लोगे कि इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जा रहा है, यहाँ जा रहा है तो क्या हो रहा है, ऊपर जाएगा तो कैसे एनर्जी एब्जॉर्ब होगी, नीचे आएगा तो कितनी रिलीज होगी, फ्रीक्वेंसी क्या होगी, फील लेना सीखो चीज़ों की, ठीक है। जिस तरीके से मैं पढ़ा रही हूँ, जिस तरीके से मैं समझा रही हूँ, अगर तुम उस तरीके से पढ़ते हो, उस तरीके से अपने नोट्स बनाते हो, I swear कि अगर आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे थोड़ा सा और मेरे साथ, तो ये चैप्टर आपका बढ़िया तरीके से पक्का हो जाएगा, ठीक है। और तुमको पता है ये चैप्टर तुम फिजिक्स में भी पढ़ोगे, ठीक है, आगे जाके आप लोग मॉडर्न फिजिक्स वगैरह पढ़ते हैं जिसमें ये चैप्टर वापस से आएगा, है ना, तो वहाँ पे वापस से पढ़नी है ये चीज़ें, ठीक है। तो थोड़ा अभी पढ़ लो बढ़िया तरीके से, है ना, वहाँ पे फिर आपको ईजी लगेगा, ठीक है। तो बेटा Ionization Energy क्या होगा इतनी। अब देखो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होती है, एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होती है, एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल होती है minus thirteen point six Z square electron volt, है ना। अब Ionization Energy क्या है, Ionization Energy है plus thirteen point six Z square electron volt. Ionization energy क्या है, thirteen point six Z square electron volt. यानी कि बेटा एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या हो जाएगी, एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल ये है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, वो होती है प्लस थर्टीन पॉइंट सिक्स, तो अगर उसका नेगेटिव कर दूं तो ये आ जाएगी ना। सो, इसलिए एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होती है, एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल बेटा क्या होती है, it is the negative of ionization energy. इसीलिए बेटा एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होती है, एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल होती है negative of ionization energy, it is the negative of ionization energy, ठीक है, negative of ionization energy, simple सी बात है, ठीक है, क्लियर है बच्चों। So energy of first shell क्या होती है, it is the negative of ionization energy, ठीक है ना, बात क्लियर हो गई ना, है ना। क्यों, क्योंकि ये प्लस ये माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, ये प्लस थर्टीन पॉइंट सिक्स, तो इसका नेगेटिव कर देंगे तो यही आ जाएगा ना। तो इसीलिए एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होगी बेटा, negative of the ionization energy. It is a very important point, चांद सितारे लगा लेना कॉपी में, ठीक है, चांद सितारे लगा लेना। आज चांद सितारे लगवाई नहीं वैसे मैंने, बट जो भी चीज़ें करा रही हूँ आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, bohr's model पे बेस्ड बहुत क्वेश्चंस आते हैं, तुम अपने नीट के एग्जाम में देखोगे बेटा भरपूर सवाल आपके पास पूछे जाते हैं, ठीक है, क्लियर है। चलो फिर क्वेश्चन देखते हैं। तो हमने क्या देखा कि फर्स्ट शेल की एनर्जी क्या होती है, नेगेटिव ऑफ Ionization Energy, ठीक है, है ना। तो बस इसी पे बेस्ड चलो एक क्वेश्चन देखते हैं, तो तुमको फंडा क्लियर हो जाएगा। देखो क्वेश्चन क्या है, एक हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, क्वेश्चन कुछ इस तरीके से है कि एक क्या है, हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, ठीक है, जिसकी तुमको Ionization Energy दी हुई है 54.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
Ionization energy दी है 54.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। वो बोल रहा है कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है ये बताओ, ठीक है। वो बोल रहा है कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है ये बताओ। तो देखो आयनाइजेशन एनर्जी दी है, अब हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होती है, नेगेटिव ऑफ आयनाइजेशन एनर्जी, है ना। So energy of first shell क्या हो जाएगी बेटा, सो बच्चे एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या हो जाएगी, सो वो हो जाएगी नेगेटिव ऑफ आयनाइजेशन एनर्जी, है ना। यानी कि इसका नेगेटिव, यानी कि एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल हो जाएगी minus fifty four point four electron volt, यानी कि एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होती है, नेगेटिव ऑफ आयनाइजेशन एनर्जी, तो वो हो जाएगी इतना। और वैसे बेटा एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल क्या होती है, सो वो होती है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बस यहाँ से जेड निकाल लो, अगर जेड आ गया तो बेटा ये पता चल जाएगा कि कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है। अगर जेड आ गया बेटा तो ये पता चल जाएगा कि कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, है ना। तो देखो नेगेटिव से नेगेटिव कैंसिल, तो यहाँ से जेड स्क्वायर आ जाएगा 54.4 डिवाइडेड बाय 13.6, ठीक है, डिवाइडेड बाय 13.6। यहाँ से बेटा आपके पास ये कितना आ जाएगा, और ये आ जाएगा 4, ठीक है। तो z square बेटा यहाँ पे आ जाएगा 4, सो यहाँ पे बच्चे z की वैल्यू क्या आ जाएगी, z की वैल्यू आ जाएगी 2। और z की वैल्यू 2 का मतलब जल्दी से मुझे बताओ, एटॉमिक नंबर 2 आया है, यानी कि बेटा कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, क्या आप मुझे बता सकते हैं? अगर बेटा एटॉमिक नंबर मेरे पास, एटॉमिक नंबर मेरे पास कितना आया है, अगर मेरे पास एटॉमिक नंबर 2 आया है तो कौन सी हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है यार, हीलियम प्लस है ना, इतना क्या सोचना है, हीलियम प्लस है, यानी कि ये हीलियम प्लस है, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस भी आपके पास बन सकते हैं, ऐसे क्वेश्चंस भी बेटा आपके पास बन सकते हैं। बच्चे आपको इस तरीके के सवालों का ध्यान रखना होगा, ठीक है, क्लियर है। ऐसे क्वेश्चंस भी बेटा आपके पास बन सकते हैं, ठीक है, तो आपको इस तरीके के सवालों का ध्यान रखना है, ठीक है, क्लियर है। सो आयनाइजेशन एनर्जी पता थी, है ना, हमने क्या रिजल्ट निकाला था कि एनर्जी ऑफ फर्स्ट शेल होता है negative of ionization energy, energy of first shell होता है नेगेटिव ऑफ आयनाइजेशन एनर्जी, तो फर्स्ट शेल की एनर्जी हो गई जो कि होती है minus thirteen point six Z square electron volt, Z निकाल लिया, 2 आया, यानी कि बेटा क्या है, यानी कि मेरे पास है हीलियम प्लस, यानी कि बच्चे क्या है मेरे पास हीलियम प्लस है, which is a hydrogen like species, यानी कि बेटा मेरे पास क्या है हीलियम प्लस है जो कि एक हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज है, ठीक है बच्चे, बात क्लियर हो गई सभी को, है ना।
चलिए आगे चलते हैं बेटा, आप डिस्कस करते हैं हम लोग एक और टर्म के बारे में which is binding energy, ठीक है। सो Ionization Energy हमने देख लिया कि n is equal to one से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो Energy चाहिए that is अपना Ionization Energy. लेकिन वही बेटा अगर मैं इलेक्ट्रॉन को मान लो n is equal to one से नहीं निकाल रही, किसी पर्टिकुलर nth shell से अगर मैं इलेक्ट्रॉन को निकाल रही हूँ तो ठीक है। सो अगर बच्चे मैं n is equal to one से इलेक्ट्रॉन को नहीं निकाल रही, मतलब अब n is equal to one से नहीं निकाल रही, अब किसी पर्टिकुलर nth shell से इलेक्ट्रॉन को निकाल रही हूँ और n is equal to infinite तक लेके जा रही हूँ, तो उस केस में जो भी Energy रिक्वायर्ड होती है that is binding energy, that is the binding energy. उसको बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं Binding Energy. सिंपल सी बात है, ठीक है। तो बच्चे किसी भी ना nth shell से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो Energy चाहिए that is the binding energy. उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं binding energy. So energy required to remove the electron from a given energy shell, है ना, आप लिख लेना इसको, है ना। So energy required, energy required to remove the electron, to remove the electron from a given energy shell, from a given energy shell, ठीक है। अगर बेटा किसी गिवन Energy शेल से इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने के लिए जो Energy चाहिए, अब पहले वहां पे क्या कर रहे थे, n is equal to one से इलेक्ट्रॉन को निकाल रहे थे, तो उसके लिए जो Energy चाहिए that is ionization energy. यहाँ पे मैं बोल रही हूँ कि किसी गिवन Energy शेल से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जो भी Energy रिक्वायर्ड होगी that is the binding energy. उसको क्या बोलते हैं, Binding Energy बोलते हैं ना। तो यहाँ पे देखो किसी पर्टिकुलर Energy शेल से, जैसे मान लो कोई भी Energy शेल है ई एन, यहाँ से लेके जाना है इनफाइनाइट तक, तो Energy रिक्वायर्ड कितनी होगी, डेल्टा ई, जो कि कितना हो जाएगा E infinity minus E N. अब ई इन्फिनिटी तो जीरो होता है और ई एन कितना होता है minus thirteen point six into में जेड स्क्वायर अपॉन में एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो माइनस माइनस प्लस, तो ये कितना हो जाएगा thirteen point six Z square upon में N square. So energy required इतनी होगी और यही क्या है मेरे पास binding energy. So binding energy बेटा क्या हो जाएगी, सो वो मेरे पास हो जाएगी थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में जेड स्क्वायर अपॉन में एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, और वो बच्चे क्या हो जाएगी थर्टीन पॉइंट सिक्स इंटू में जेड स्क्वायर अपॉन में N square electron volt, N square electron volt. यानी कि एन एच एल की Energy का अगर मैं ले लूँ तो मैग्नीट्यूड ले लूँ तो ठीक है, वो हमारे पास क्या हो जाएगी Binding Energy, सिंपल सी बात है, ठीक है। और अगर बेटा हम n is equal to one से इनफाइनाइट तक लेके जा रहे हैं तो तो Binding Energy और Ionization Energy मेरे पास क्या होगी, सेम होगी, ठीक है। अगर बेटा मैं क्या कर रही हूँ, अगर मैं n is equal to one से इनफाइनाइट तक ही लेके जा रही हूँ तो Binding Energy और Ionization Energy मेरे पास सेम हो जाएगी, ठीक है। क्लियर है बच्चे, है ना। तो आप देख सकते हो कि अगर मैं किसी पर्टिकुलर एनएच शेल से इलेक्ट्रॉन को निकाल रही हूँ तो उसके लिए जो Energy रिक्वायर्ड होगी, किसी पर्टिकुलर गिवन शेल से इलेक्ट्रॉन को निकालना है तो उसके लिए जो Energy रिक्वायर्ड होगी that is the binding energy. और अगर n is equal to one से इन्फाइनाइट तक लेके जाना है that is the ionization energy. And this is only for the hydrogen and hydrogen like species. ये बेटा किसके लिए है सारी बातें? हाइड्रोजन के लिए और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए। सिंपल सी बात है, ठीक है, क्लियर है सभी बच्चों को, है ना। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट बेटा मेरे पास आती है Excitation Energy. क्या आती है? Excitation energy. अब एक्साइटेशन की Energy क्या है? अगर मान लो कि मैंने इलेक्ट्रॉन को n is equal to one से n is equal to three में एक्साइट कराया, ठीक है, तो मान लीजिए कि मैंने क्या किया, इलेक्ट्रॉन को n is equal to one से n is equal to three में एक्साइट कराया, तो एक्साइट कराने के लिए जो भी Energy रिक्वायर्ड होगी that is excitation energy. तो एक्साइट कराने के लिए बेटा जो भी Energy रिक्वायर्ड होगी, रिक्वायर्ड होगी that is the excitation energy, that is the excitation energy. So अगर हमें इलेक्ट्रॉन को n is equal to one से n is equal to three पे एक्साइट कराना है, एक्साइट कराना है मतलब लोअर Energy लेवल से हायर लेवल Energy लेवल पे पहुंचाना है, एक्साइट कराना है, तो उसके लिए जो भी Energy रिक्वायर्ड होगी that is excitation energy. तो Energy रिक्वायर्ड कितनी होगी? जितना इनके बीच का Energy गैप होगा which is E three minus E one, है ना, E three minus E one ना यार, सिंपल सी बात है। अब आपको पता है कि ई थ्री कितना होता है, ई थ्री, ई थ्री कितना होता है, minus one point five electron volt, है ना, माइनस वन पॉइंट फाइव है ना, इंटू में जेड स्क्वायर मान लो इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, है ना, है ना। अगर मान लो चलो हाइड्रोजन ही है, मान लीजिए कि हाइड्रोजन ही है, तो हाइड्रोजन के लिए जेड की वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। सो हाइड्रोजन ही है, सो मान लो कि हाइड्रोजन एटम है तो minus one point five, E one कितना होता है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, तो ये हो जाएगा thirteen point six minus one point five, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो कितनी Energy चाहिए जिनका इनके बीच का Energy गैप है, Energy गैप होता है twelve point one electron volt. कितना होता है बेटा? Twelve point one electron volt. So excitation energy बेटा कितनी हो गई? सो एक्साइटेशन Energy मेरे पास हो गई twelve point one electron volt. Simple सी बात है, ठीक है। तो बच्चे यहाँ पे एक्साइटेशन Energy कितनी हो गई? सो एक्साइटेशन Energy हो गई twelve point one electron volt, right. Clear है सभी बच्चों को ये सारी बातें, ठीक है, क्लियर है ना। तो बस वही बात है, एक्साइटेशन Energy क्या है कि अगर इलेक्ट्रॉन को एक्साइट कराना है तो उसके लिए कितनी Energy रिक्वायर्ड होगी। मान लो कि इलेक्ट्रॉन को n is equal to one से n is equal to three पे लेके जाना है तो उसके लिए कितनी Energy रिक्वायर्ड होगी, तो उसके लिए बेटा कितनी Energy रिक्वायर्ड होगी, that is the excitation energy, है ना। तो हाइड्रोजन एटम के लिए बोला मैंने, मान लो तो Energy कितनी रिक्वायर्ड होगी जितना इनके बीच का Energy गैप होगा, और वन की होती है minus thirteen point six, three की होती है माइनस वन पॉइंट फाइव। वही सारी बातें बेटा Energy डायग्राम से ही सॉल्व हो रही है, आप देख सकते हो। तो अगर मैं Energy डायग्राम पे चलती हूँ अपने पीछे वाले, तो देख सकते हो वन और थ्री के बीच का Energy गैप कितना है, twelve point one electron volt है ना।
तो इतनी Energy रिक्वायर्ड होगी और यही क्या हो जाएगी, मेरी Excitation Energy हो जाएगी। सिंपल सी बात है। हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज होती तो 12.1 जेड स्क्वायर होता है, तो वहां से हम लोग निकाल लेते। ठीक है बेटा, बात क्लियर है। तो ऐसे क्वेश्चंस आपके पास, ये सारी टर्म्स आपके पास काफी ज्यादा बन सकती है, तो ये छोटी छोटी चीजों के बारे में आप लोगों को ध्यान रखना है। ठीक है बच्चे, क्लियर है, है ना। अभी इस चैप्टर के दो लेक्चर्स और बचे हैं, जिसमें एक लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे डुअल नेचर ऑफ मैटर, है ना, जिसमें हम लोग डी ब्रोगली रिलेशन और सारी चीजें देखेंगे, हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल क्या होता है वो हम लोग देखेंगे, एंड then एक में पढ़ेंगे हम लोग क्वांटम नंबर्स के बारे में, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और सारी चीजें। ठीक है बच्चों, क्लियर है। सो दो लेक्चर्स और बचे अभी इस चैप्टर के, ठीक है, जिसमें हमारा बाकी का पार्ट हम लोग कवर अप कर लेंगे। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं एक और सवाल आप सभी के सामने है। क्वेश्चन क्या है कि the ionization energy for hydrogen atom is 13.6 electron volt. So वो बोल रहा है हाइड्रोजन एटम के लिए आयोनाइजेशन Energy कितनी दी है, वो दी है 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब वो बोल रहे हैं then calculate the energy in electron volt required to excite it from ground state to first excited state. Hydrogen atom के लिए ग्राउंड स्टेट क्या होगा, n is equal to 1। अगर उसको first excited state, first excited state का मतलब होता है second, n is equal to 2। तो अगर इलेक्ट्रॉन को n is equal to 1 से 2 में लेके जाना है तो कितनी Energy रिक्वायर्ड होगी हमको ये बताना है। तो काफी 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 सिंपल सवाल है बेटा, मुश्किल नहीं है कुछ भी। सो फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट का मतलब है सेकंड शेल, ये तो आप सभी समझ गए होंगे। एंड ग्राउंड स्टेट होता है अपना n is equal to 1। So hydrogen के लिए अगर इलेक्ट्रॉन को n is equal to 1 से n is equal to 2 में लेके जाना है तो कितनी Energy रिक्वायर्ड होगी ये बताना है, ठीक है, हाइड्रोजन के लिए। और आयोनाइजेशन Energy क्यों दी है, वैसे इसका कोई रोल नहीं है, आप सभी जानते हो। हमको ये पता है ना कि Energy ऑफ फर्स्ट शेल क्या होता है, नेगेटिव ऑफ आयोनाइजेशन Energy. तो बस यहाँ पे इसका थोड़ा सा इस्तेमाल हो सकता है, which is negative of ionization energy. So energy of first shell क्या हो जाएगी, नेगेटिव ऑफ 13.6, यानी कि वो हो जाएगी माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और ये तो यार हमको वैसे भी पता ही है, ठीक है, ये तो हमको वैसे भी पता ही है, ठीक है, तो ऐसा इसका कोई खास रोल नहीं है। सो ये होता है माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये होता है माइनस 3.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो कितनी Energy चाहिए होगी, 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बस आ गया आंसर, कुछ करना ही नहीं था, कुछ करना ही नहीं था बेटा, आंसर अपने आप आ चुका है, that is that is 10.2 electron volt, है ना। वैसे तो आयोनाइजेशन Energy का कोई रोल ही नहीं है यहाँ पे, हमको पता है कि फर्स्ट अपना जो फर्स्ट शेल होता है उसकी Energy माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है, ठीक है। बाकी उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो कि energy of first shell is negative of the ionization energy. So n is equal to 1 की Energy होगी minus 13.6 electron volt, minus 13.6 electron volt, sorry, ठीक है। सो अपने आप क्या होगी, वो होगी बेटा माइनस 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, क्योंकि माइनस 3.4 कितनी Energy चाहिए होगी, Energy गैप जितना होगा that is 10.2 electron volt.
दैट इज बेटा 10.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बस ऐसे ही करना है आपको, ठीक है। तो सारे सवालों को भाई ऐसे ही करना होता है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ionization energy of helium plus ion is x kilo joule per mole. तो वो बोल रहा है कि हीलियम प्लस आयन की जो आयोनाइजेशन एनर्जी है अगर x किलो जूल पर मोल है, कितनी है, x किलो जूल पर मोल है, x किलो जूल पर मोल है इफ, ठीक है, इफ कितनी है x kilo joule per mole, then calculate the ionization energy of lithium plus two ion, calculate the ionization energy of lithium plus two ion, then बताओ ionization energy of lithium plus two क्या होगी in terms of x. Basically आपको बताना होगा, इन टर्म्स ऑफ एक्स आपको बताना होगा, ठीक है। तो आपको पता है कि for hydrogen and hydrogen like species, ये तो देखो खैर किलो जूल पर मोल में है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अभी बस इधर देखिए। So for hydrogen and hydrogen like species के लिए आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, 13.6 इंटू में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है, 13.6 इंटू में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट होती है, ये आप सभी जानते हैं। अभी इसको भूल जाओ, अभी बस ना हम क्या करते हैं, हीलियम प्लस और लिथियम प्लस टू की आयोनाइजेशन एनर्जी का रेशो लेते हैं, ठीक है। और आप जानते हो कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के लिए आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, 13.6 इंटू में Z square electron volt, 13.6 into में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये सभी आप जानते हैं, ठीक है। सो बेटा ionization energy lithium plus two की कितनी होगी, लिथियम प्लस टू की कितनी हो जाएगी, 13.6, लिथियम के लिए कितना हो जाएगा, जेड की वैल्यू हो जाएगी 3, तो 3 का स्क्वायर हो जाएगा इंटू में 9 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। ऐसे ही बेटा ionization energy of helium plus कितनी हो जाएगी, 13.6 इंटू में हीलियम के लिए जेड की वैल्यू 2 हो जाएगी, ठीक है, 2 का स्क्वायर 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है, 4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अगर मैं इन दोनों को डिवाइड कर दूँ तो, है ना, सो अगर मैं ionization energy of lithium plus two divided by ionization energy of helium plus करूँ तो, हीलियम प्लस करूँ तो, ठीक है, तो 13.6 इंटू में 9 डिवाइडेड बाय 13.6 इंटू में 4, ठीक है, ये कैंसिल हो जाएगा, ऊपर भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट नीचे भी इलेक्ट्रॉन वोल्ट तो कैंसिल हो जाएगा, तो इनकी आयनाइजेशन एनर्जी का रेशो आ जाएगा 9/4, है ना। सो यहाँ से बेटा मेरे पास ionization energy of lithium plus two upon ionization energy of helium plus कितना आ जाएगा, तो वो आ जाएगा 9/4, है ना। तो ionization energy of lithium plus two क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी 9/4 times ionization energy of helium plus.
है ना। तो ionization energy of helium plus कितनी है, एक्स है बेटा, है ना। So ionization energy of lithium plus two क्या हो जाएगी, सो वो हो जाएगी नाइन बाय फोर इंटू में एक्स, ठीक है। क्या हो जाएगी बच्चे, नाइन बाय फोर इंटू में एक्स, सिंपल सी बात है, ठीक है। So ionization energy of lithium plus two क्या हो जाएगी, नाइन बाय फोर इंटू में एक्स किलो जूल पर मोल, की किलो जूल पर मोल में दी थी ना, तो पहले मैंने इनकी आयोनाइजेशन एनर्जी इसका बस रेशो निकाल लिया, which is thirteen point six into में जेड स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। फिर वहां से मैंने बस हीलियम प्लस की पुट कर दी एक्स किलो जूल पर मोल, तो लिथियम टू प्लस की आ गई इन टर्म्स ऑफ एक्स, है ना। तो बेटा मेरे पास क्या आ गई, मेरे पास लिथियम टू प्लस की आ गई in terms of x, simple सी बात है, ठीक है, क्लियर हो गई बात, है ना। तो मेरे पास लिथियम प्लस टू की आ गई, ठीक है बेटा, क्लियर है सभी बच्चों को। चलिए बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, आगे चलते हैं, देखते हैं एक और क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन क्या है, calculate the speed of electron in the third orbit of lithium two plus. तो वो बोल रहे हैं कि लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की स्पीड क्या होगी, आप मुझे ये बताइए, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की स्पीड क्या होगी बेटा, आप मुझे ये बताओ, राइट। सो लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में, ठीक है। सो वी क्या होता है, वी होता है वी नॉट इंटू में Z by N. Lithium two plus के तीसरे ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन की स्पीड बतानी है। सो वी क्या हो जाएगा, we not होता है two point one eight eight into ten to the power six metre per second बेटा। सो वी नॉट बचे क्या होता है, V naught is two point one eight into ten to the power six metre per second, ठीक है, है ना। और जेड क्या होगा यहाँ पे, लिथियम प्लस टू है तो जेड की वैल्यू थ्री हो जाएगी, और थर्ड ही तो ऑर्बिट है ना यार, थर्ड ही तो ऑर्बिट है, तो एन की वैल्यू भी थ्री हो जाएगी। सो थ्री से थ्री कैंसिल। सो यहाँ से बेटा आपके पास v क्या आ जाएगा, सो v आ जाएगा two point one eight into ten to the power six metre per second. So question का जी पहला पार्ट तो हो चुका है सॉल्व बेटा, क्वेश्चन का बेटा पहला पार्ट सॉल्व हो चुका है। सो वी क्या हो गया, two point one eight ten to power six metre per second. उसने बोला था कि लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में स्पीड बताओ, तो निकाल दी ना मैंने, क्या दिक्कत है, निकाल दी। V is equal to V naught into Z by N लगाया, वी नॉट होता है अपना two point one ten power six metre per second. So answer आ गया इतना, ठीक है, क्लियर है, है ना। तो पहला पार्ट जी क्वेश्चन का तो बेटा मेरे सॉल्व हो चुका है। अब दूसरा पार्ट क्या है, दूसरा पार्ट है also calculate the number of revolutions per second that make it around the nucleus. तो आपको क्या निकालना है, number of revolutions per second निकालना है, number of revolutions per second आपको निकालनी है। Now number of revolutions per second क्या होते हैं, सो बेटा number of revolutions per second का मतलब है कि हमको निकालनी है फ्रीक्वेंसी। तो बच्चे number of revolutions पर सेकेंड का क्या मतलब है? Number of revolutions per second का मतलब है कि हमको निकालनी है फ्रीक्वेंसी। क्या निकालनी है? फ्रीक्वेंसी निकालनी है, राइट? क्लियर है? सो बच्चे number of revolutions per second का क्या मतलब है? Number of revolutions per second का मतलब है कि हमको निकालनी है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी निकालनी है बेटा, फ्रीक्वेंसी है ना। फ्रीक्वेंसी कैसे निकालेंगे? तो आप जानते हो फ्रीक्वेंसी क्या होता है बेटा, one upon time period. Frequency क्या होता है? वन अपॉन टाइम पीरियड। तो बस यही से निकालेंगे, ठीक है। तो बच्चे मेरे पास फ्रीक्वेंसी क्या होती है? One upon time period. अब ये वन अपॉन टाइम पीरियड क्या होगा? तो देखो सिंपल है, स्पीड क्या होता है बेटा? Distance upon time. सो देखो वन अपॉन टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? Speed upon distance, speed upon distance, है ना बेटा। आप देख सकते हो स्पीड क्या होता है बेटा? डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो वन अपॉन टाइम हो जाएगा स्पीड अपॉन डिस्टेंस। सो यहाँ से वन अपॉन टाइम पीरियड क्या हो जाएगा? Speed upon distance. Speed is v, speed is v, और डिस्टेंस कितना होगा? Two pi r. So v upon में टू पाई आर. बस यहाँ से बेटा आपके पास क्या आ जाएगी? आपके पास आ जाएगी फ्रीक्वेंसी। क्या आ जाएगी बच्चे? फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। सो आपके पास फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी? Speed upon two pi r. अब स्पीड तो तुमको पता ही है, तीसरे ऑर्बिट में स्पीड क्या है ये तो आपने निकाल ही लिया है। अब क्या चाहिए? रेडियस चाहिए बेटा तीसरे ऑर्बिट में, थर्ड ऑर्बिट में रेडियस चाहिए। किसके लिए? लिथियम टू प्लस के लिए। तो मेरे को चाहिए कि लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में रेडियस क्या होगा। सो रेडियस बेटा कितना होता है? रेडियस होता है point five two nine into में n square by z, point five two nine into में एन स्क्वायर बाय जेड, ठीक है। So point five two nine angstrom, so point five two nine into में एन की वैल्यू कितनी है? थ्री, थर्ड ऑर्बिट है ना, तो थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन डिवाइड बाय लिथियम के लिए जेड की वैल्यू भी थ्री हो गई, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा? थ्री। तो ये बेटा हो जाएगा point five two nine into में थ्री एंगस्ट्रॉम, ठीक है। सो तीसरे ऑर्बिट में बेटा लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में बच्चे रेडियस क्या होगा? सो रेडियस मेरे पास हो जाएगा ये, ठीक है। सो लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में रेडियस क्या होगा? सो रेडियस हो जाएगा ये, that is point five two nine into में थ्री एंगस्ट्रॉम, ठीक है। पॉइंट फाइव टू नाइन इंटू में थ्री एंगस्ट्रॉम, ये आ जाएगा one point five eight seven angstrom, ठीक है। सो ये कितना आ जाएगा बेटा? ये आ जाएगा one point five eight seven angstrom, one point five eight seven angstrom, right बेटा, क्लियर है बात। सो लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में बच्चे मेरे रेडियस आ गया।
वेलोसिटी आ गई। और फ्रीक्वेंसी क्या है, वन अपॉन टाइम पीरियड है ना। स्पीड क्या है, डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो वन अपॉन टाइम पीरियड हो गया, स्पीड अपॉन डिस्टेंस। तो बस अब पुट करनी है वैल्यूज और निकालना है, और क्या करना है, ठीक है, है ना। तो फ्रीक्वेंसी बेटा क्या है, फ्रीक्वेंसी है स्पीड जो कि कितनी थी, two point one eight into ten to the power six metre per second. अब बच्चे यूनिट का बहुत ध्यान रखना, ठीक है। टू पाई आर, पाई कितना है थ्री पॉइंट वन फोर, रेडियस कितना है वन पॉइंट फाइव एट सेवन, लेकिन है एंगस्ट्रॉम में। अब देखो बेटा ऊपर तो मीटर है ना, तो क्या तुम एंगस्ट्रॉम में पुट कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते। ऊपर तो यार मीटर है तो नीचे तुम एंगस्ट्रॉम में थोड़ी ना पुट कर सकते हो, है ना, तो उसको भी करना पड़ेगा फिर। सो वन पॉइंट फाइव एट सेवन है ना, वन एंगस्ट्रॉम होता है ten to the power minus ten metre, so इसको ten to the power minus ten से मल्टीप्लाई कर देंगे। सो आप देख सकते हो कि मीटर से मीटर कैंसिल हो गया, यहाँ से आपके पास फ्रीक्वेंसी आ जाएगी बस सॉल्व करके, है ना। So two point one eight divided by two into में थ्री पॉइंट वन फोर इंटू में one point five eight seven, one point five eight seven, ठीक है। So ten to the power six divide by ten to the power minus ten, ये ten to the power minus ten ऊपर जाके बन जाएगा ten to power ten. So ten to power ten into ten to power six, तो ये बेटा हो जाएगा ten to the power sixteen second inverse. So बस इसको सॉल्व कर लेना यार, बाकी काम तो मैथ्स का है। आपके पास बेटा क्या आ जाएगी, आपके पास आ जाएगी फ्रीक्वेंसी। क्या आ जाएगी बच्चे? सो आपके पास आ जाएगी फ्रीक्वेंसी, आपके सामने है, आप देख सकते हैं, ठीक है, क्लियर है बेटा। सो आपके पास फ्रीक्वेंसी आ जाएगी, ठीक है बच्चे, बात क्लियर हो गई सभी को ये चीज़ है ना। तो बस ऐसे ही आप फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हो, है ना, ठीक है ना। तो देखो किस तरीके से हमने क्वेश्चन को सॉल्व किया। पहले लिथियम टू प्लस के तीसरे ऑर्बिट में स्पीड क्या होगी वो देखी, ठीक है। फिर निकाले थे number of revolutions per second which is equal to frequency. Frequency होता है बेटा वन अपॉन टाइम पीरियड, ठीक है। वहां से हम लोगों ने v upon two pi r किया, रेडियस निकाला लिथियम टू प्लस का किसमें, तीसरे ऑर्बिट में point five two nine two n square by z angstrom, ठीक है, है ना। रेडियस निकाला और फिर वहां से हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने फ्रीक्वेंसी निकाल ली, ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो बस ऐसे ही क्वेश्चन को करेंगे। चलिए अब जल्दी से फिर एक होमवर्क क्वेश्चन लिख लीजिए, जल्दी जल्दी एक होमवर्क क्वेश्चन लिख दीजिए। इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। उसने बोला है कि हाइड्रोजन एटम के पहले बोर ऑर्बिट की एनर्जी है इतनी, बताओ लिथियम टू प्लस की एक्साइटेड स्टेट की पॉसिबल वैल्यू ऑफ एनर्जी क्या क्या हो सकती है। हाइड्रोजन लाइक के लिए एनर्जी लेवल डायग्राम बनाया ना, तो बस उसको लिथियम टू प्लस के लिए बना लेना और देख लेना कि पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एनर्जी क्या क्या हो सकती है। ये हो सकती है क्या, ये हो सकती है क्या, ये हो सकती है, या फिर सारी हो सकती है।
है ना। सो लिथियम टू प्लस के लिए बेटा जी आपको क्या करना है, एनर्जी लेवल डायग्राम बना के देखना है, एनर्जी लेवल डायग्राम बना के देखना है, ठीक है। और देखना है कि पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एनर्जी कौन कौन सी हो सकती है। और इसका आंसर मुझे चाहिए कमेंट सेक्शन के अंदर। ऑप्शन नंबर ए आएगा, बी आएगा, सी आएगा या फिर डी, मतलब या फिर सारी पॉसिबल है। बना के देखना, काफी बढ़िया सवाल है और ये पूछा गया है एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। क्लियर है बच्चों? तो इस क्वेश्चन को आपको लिखना है कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है बेटा जी, बात क्लियर है, है ना सभी बच्चों को। चलिए अब बात ये आती है कि हमने देखा कि एनर्जी क्या है, minus thirteen point six Z square upon में एन स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो ये नेगेटिव एनर्जी का क्या मतलब है, ठीक है। तो आपको पता है कि जब electron n is equal to infinite पे होता है, जब electron n equal to infinite पे होता है तो नेगेटिव क्यों आया वो मैं आपको बात समझा रही हूँ। और इससे रिलेटेड तुम्हारे नीट में क्वेश्चन भी आया था, अभी वो भी होमवर्क में दूंगी करने के लिए, तो ज़रा बस सब्र करिए। तीन क्वेश्चन दूंगी आज करने के लिए, तीनों का आंसर चाहिए, ठीक है, ठीक है। अगर गलत दोगे तो फिर नेक्स्ट क्लास में बता दूंगी। So n is equal to infinite पे जब हमको पता है कि इलेक्ट्रॉन होता है तो न्यूक्लियस का उससे कोई अट्रैक्शन किसी तरीके का नहीं है, तो एनर्जी होती है जीरो, ठीक है। अब मान लो कि electron n is equal to infinite से किसी अंदर nth level पे आ रहा है, किसी अंदर nth level पे आ रहा है, तो हमको पता है कि जब इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे आएगा तो वो क्या करेगा, एनर्जी एमिट करेगा, एनर्जी रिलीज करेगा, है ना। तो यार तब तुम खुद सोचो कि इनफाइनाइट पे जीरो थी, अब जब वो रिलीज करेगा एनर्जी तो रिलीज करने के बाद पॉजिटिव थोड़ी ना होगी, पॉजिटिव तो तब होगी ना जब वो एब्जॉर्ब करेगा। तो रिलीज करने के बाद बेटा ऑब्वियस सी बात है ना कि एनर्जी क्या होती जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी, सिंपल है, है ना। इनफाइनाइट पे उसकी एनर्जी क्या थी, जीरो थी, इनफाइनाइट पे तो जीरो थी, कोई अट्रैक्शन नहीं था उसका न्यूक्लियस के साथ। बट हमको पता जब जब वो नीचे आ रहा है मान लो, तो कुछ कुछ अट्रैक्शंस भी तो बन रही है ना, है ना, अट्रैक्शंस बन रही है। और जब हमें पता है जब कोई इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे आता है तो वो क्या करता है, एनर्जी को रिलीज करता है। जब बेटा वो एनर्जी को रिलीज करेगा तो जीरो से फिर वो नेगेटिव में ही तो जाएगी ना, सिंपल सी बात है। तो इसलिए एनर्जी क्या होती है हमारी, नेगेटिव होती है। So when the electron is free from the nucleus, है ना, इसको कॉपी में लिखने की जरूरत नहीं है, बस मेन मेन बात को कॉपी में लिख लेना। मैंने इसलिए लिखा हुआ है ताकि तब जब तुम इसको रीड करो तो तुमको बातें मेरी बोली हुई और अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। सो, जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के इन्फ्लुएंस से फ्री होता है बिल्कुल, यानी कि n is equal to infinite पे होता है, तो उस केस में उसकी एनर्जी को हम लोग जीरो लेके चलते हैं। हम ऐसा बोलते हैं कि भाई इलेक्ट्रॉन एकदम बाहर निकल ही चुका है, मतलब आयनाइजेशन एनर्जी वही थी ना कि इलेक्ट्रॉन को इनफाइनाइट तक लेके जाना मतलब निकाल देना, तो एक तरीके से इलेक्ट्रॉन निकल ही चुका है। But when the electron is attracted by nucleus and it is present in orbit n, तो जब इलेक्ट्रॉन किसी ऑर्बिट एन में आता है, ठीक है, इनफाइनाइट से एन में आएगा, तो एनर्जी क्या होगी, रिलीज होगी, मतलब एनर्जी लोअर होगी। लोअर होगी ना तो जीरो से फिर लोअर होके नेगेटिव में ही तो जाएगी ना बेटा, तो इसीलिए बस मेरे पास एनर्जी क्या होती है, नेगेटिव होती है। सो बच्चे लोअर होके एनर्जी जीरो से नेगेटिव में ही तो जाएगी।
Energy रिलीज होती है ना, तो रिलीज होएगी फिर लोअर होगी तो जीरो से नेगेटिव में ही तो जाएगी, तो इसलिए Energy क्या होती है, नेगेटिव होती है, ठीक है। Now as the electron comes more and more close to nucleus, जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के और पास आता जाता है तो अट्रैक्शन बढ़ती जाती है और Energy रिलीज होती जाती है और इसलिए और नेगेटिव होती जाती है। तो इसलिए फर्स्ट लेवल की माइनस थर्टीन पॉइंट सेवन थी, फिर जब दूर गया तो अट्रैक्शन कम होगी तो फिर वो माइनस थ्री पॉइंट फोर हो गई, फिर माइनस वन पॉइंट फाइव हो गई, ठीक है। So as electron comes more and more close to the nucleus, जैसे ही बेटा इलेक्ट्रॉन और न्यूक्लियस के नज़दीक आता जाता है और अट्रैक्शन बढ़ेगी और Energy रिलीज होगी, ठीक है, तो Energy और कम होती जाएगी, होती जाएगी, होती जाएगी, और इसीलिए जब हम बाहर से अंदर जाएंगे तो Energy डिक्रीज होगी, और जब अंदर से बाहर जा रहे थे तो Energy बढ़ रही थी, ठीक है बेटा, क्लियर है। तो ये सारी बातें यहाँ पे आप इंटर रिलेट कर पा रहे होंगे कि एक्चुअल में कैसे कैसे क्या क्या था, ठीक है ना बेटा, क्लियर है ना, है ना। अब देखो बोहर के मॉडल ने बेचारे ने इतनी सारी मेहनत करी लेकिन फिर भी वो फेल हो गया, ठीक है। बोहर के मॉडल ने यार इतनी सारी मेहनत करी, इतनी सारी चीज़ें करी, लेकिन फिर भी वो बेचारा फेल हो गया क्योंकि वो बहुत सारी चीज़ों को एक्सप्लेन नहीं कर पाया। अब देखो उसने ना हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के बारे में तो बताया, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक स्पीशीज के बारे में तो बताया जिनमें एक सिंगल इलेक्ट्रॉन है, लेकिन जब बोला गया कि भाई एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन वाले का क्या, तो उसने उन चीज़ों का एक्सप्लेन नहीं किया। So I could not explain the spectra of atoms containing more than one electron, एक से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन वाले को नहीं बताया, के बारे में नहीं बताया, ठीक है। और आगे चल के हमारे पास जैसे कि मैंने बोला हम लोग हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पढ़ेंगे, डी ब्रोगली कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, तो आगे चल के जब डिस्कवरीज वगैरह हुई, इन सब ये सारी थ्योरीज वगैरह आई, तो फिर जब वो आई तो बोहर से पूछा गया कि हाँ जी आप जवाब दो, तो बोहर फिर भी जवाब नहीं दे पाए। So he was not able to explain the Heisenberg uncertainty principle and dual nature, dual concept जो था हमारा, मतलब डी ब्रोगली ने डी ब्रोगली कॉन्सेप्ट जो था वो डुअल नेचर का, ठीक है, वो भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया था बेटा Bohr model. So Bohr model वो भी एक्सप्लेन नहीं कर पाया, देखेंगे आगे चल के कि ये क्या था। मॉलिक्यूल्स की शेप के बारे में एक्सप्लेन नहीं कर पाया, उससे जब एंगुलर मोमेंटम की क्वांटाइजेशन के बारे में पूछा गया उसकी उसने कोई जस्टिफिकेशन नहीं दी। इसके अलावा पता है क्या था, जैसे हम लोगों ने लाइंस देखी ना, स्पेक्ट्रल लाइंस, है ना, तो क्या था कि इलेक्ट्रिक फील्ड में ये स्पेक्ट्रल लाइंस ना ऐसे स्प्लिट कर रही थी, मतलब दो के अंदर स्प्लिट कर गई, या फिर मैग्नेटिक फील्ड में भी ये स्प्लिट कर रही थी इस तरीके से। तो जब इसके बारे में पूछा गया तो bohr's model ने इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दी। अब यहाँ पे बेटा दो टर्म आती है, one is Zeeman effect and another is Stark effect. तुम्हें बस नाम ध्यान रखना है कि ये क्या है, कभी-कभी थियोरेटिकल क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। सो मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में जो लाइंस होती है ना, स्पेक्ट्रल लाइंस, वो ऐसे स्प्लिट हो जाती है क्लोजली स्पेस लाइंस के अंदर। इसको बेटा हम लोग क्या बोलते हैं, जीमन इफेक्ट बोलते हैं।
क्या बोलते हैं? जीमन इफेक्ट बोलते हैं। मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में स्प्लिट हो जाना और इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में स्प्लिट हो जाना स्टार्क इफेक्ट कहलाता है। So the spectral lines get split into the closely spaced lines, जिसको हम लोग जीमन इफेक्ट बोलते हैं, है ना। और किसकी प्रेजेंस में? मैग्नेटिक फील्ड की प्रेजेंस में स्प्लिट हो जाना जीमन इफेक्ट, और इलेक्ट्रिक फील्ड की प्रेजेंस में स्प्लिट हो जाना वो होता है स्टार्क इफेक्ट, ठीक है। So splitting of spectral lines in the presence of magnetic field, ऐसे स्प्लिट हो जाती है क्लोजली स्पेस लाइंस के अंदर, ठीक है, तो उसको जीमन इफेक्ट बोलते हैं। और इलेक्ट्रिक फील्ड के प्रेजेंस में स्प्लिट हो जाना दैट इज स्टार्क इफेक्ट, उसको स्टार्क इफेक्ट बोलते हैं, ठीक है। बोहर ने इन चीज़ों को भी एक्सप्लेन नहीं किया, तो ये सारी बातों को एक्सप्लेन नहीं कर पाया बोहर, तो इसलिए बोहर जी फेल हो गए। और फिर आए हाइजनबर्ग जी आए, डुअल नेचर के बारे में डी ब्रोगली जी ने बोला, बहुत सारी चीज़ें और आई जिसकी वजह से ये bohr's model भी बेटा क्या हो गया, फेल हो गया, ठीक है, फेल हो गया। फिर अगला मॉडल आया क्वांटम मैकेनिकल मॉडल, जो पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले डुअल नेचर और हाइजनबर्ग के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब दो क्वेश्चन और है, जल्दी से होमवर्क में लिख लो। पहला क्वेश्चन है कि ground state of hydrogen atom is this, the energy of second excited state of helium plus, helium plus के सेकंड एक्साइटेड स्टेट की एनर्जी आपको बतानी है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन सा ऑप्शन करेक्ट है कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर चाहिए, ठीक है। This is question number two. पहले वाला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, जो दिया था अभी, है ना, तो नंबर वाइज आंसर लिख देना। तीसरा क्वेश्चन जो आपके नीट के एग्जाम में 2013 में पूछा गया है, तो एनर्जी का एक्सप्रेशन हमको दिया हुआ है, which of the following is not correct, कौन स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है आपको ये बताना है, ठीक है, क्लियर है। neet 2013 का क्वेश्चन है, तो इसका भी आंसर बेटा आपको कमेंट सेक्शन के अंदर लिखना है। सो ये तीनों क्वेश्चंस आपको होमवर्क में करने हैं और मुझे तीनों का आंसर बेटा कमेंट सेक्शन के अंदर चाहिए। एंड यहाँ पे आपके bohr's model की भी होती है समाप्ति, फिनिश, ठीक है। सो bohr's model खत्म होता है। अब नेक्स्ट क्लास से अपन लोग स्टार्ट करेंगे dual nature and Heisenberg uncertainty principle, then quantum numbers और इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, देन ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है बच्चों। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन के अंदर, ठीक है। तो अगर आपको ये सेशन अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि वो भी बहुत अच्छे से चैप्टर को समझ सके, ठीक है। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में। Thank you very much.